कुछ यूनिट जो है आपको याद रखने की पढ़ेगी और वो बहुत काम की यूनिट है जो बहुत ही जादा यूज होती है उसकी ऐसा ही निक को आपको यादा है हेलो सुडेंट तो आज हम स्टार्ट करने वाले एक न्यू चाप्टर जिसका नाम है सम बेसिक ऑफ केमिस्ट्री यह चाप्टर क्लास 11 का फर्स चाप्टर है और इस चाप्टर की अप्लिकेशन आपको हर एक चाप्टर में रखना आने वाली है इसे लिए यह चाप्टर हमार होती है वच्छोल मैटर की एनिफिंग वच उक्यूपाइज स्पेस आपने आसपास दिख रही है सब मैटर ही होंगी ज्यादा था जैसे की चेयर टेबल फैन लाप टॉप पैं जो भी आपको दिख रहा है बेटा वह सब कुछ मैटर ही है तो लिखते है अधिनेशन मैटर की हो लिखते है फ़र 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 इग्जाम्पल इसके अनिफिंग येस दाट ओक्यूपाइज स्पेस अन्द हास मास इस कॉर्ड मैटर ठेके एग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग् आपने आप से ही जैसर के चेर लिख लिजे जैसे की टेबल लिख लिजे पैन लिख लीजे जो लिखना आपको आप लिख सकते हैं इंड है तो मैटर को हम क्लासिफाइग करेंगे दो तर्म में पहला है प्योड और दूसरा है मिक्शर को आप चाहो तो dispure भी बोल सकते हो मि तो अगर मैं उसी पानी के अंदर चीनी को शुगर को मिक्स कर दो तो क्या वोलेंगे उसको हम मिक्षर बोलेंगे तो मिक्षर में बता रहा है कि अगर आपने कोई चीज़ मिक्स कर दी है दो चीज़ मिक्स कर दी है दो या तीन या चार एंड नमर अफ तो उसको आप मिक्षर बोलोगे अब प्योर सबस्टाइंज जो होता है वो क्लासिफाइग किया है दो टमस पहला है element और दूसरा है compound element क्या होता है बेटा तो एक simple सब sentence बोलेंगे और element की definition clear हो जाएगी क्या है element क्या है made up of only one kind of atom जैसे कि अगर मैं बात करूं hydrogen तो बेटा hydrogen gas जो है इसमें दो atom है hydrogen के पर है तो hydrogen ही है तो atom hydrogen का ही that's why hydrogen gas is also an element मैं आपसे पूछो ozone बताइए क्या ही element है तो O3 है तीन atom है पर तीनो oxygen के ही है made up of only one type of atom that's why O3 भी क्या है आपका element ही कहलाएगा तो बताइए बच्चे सब बच्चे की P4 क्या होगा जी हाँ बिल्कुल सही P4 जो है P4 भी element है तो चार atom है पर चारो ही phosphorus के है तो फटा फट लिखिए मेरे साथ made up of one type of element ठीक है अब बारी है compound, compound क्या हो तो compound इसका opposite कर लेंगे जैसे की made up of more than one type of element, made up of more than one kind of element, जैसे की water, अब water में क्या है hydrogen का भी element है और oxygen का भी element है, दो अलग अलग atom है different types के, that's why water a compound है अगर आप से carbon dioxide बटा carbon dioxide में दो अलग अलग types of atoms है, carbon के भी atom है, oxygen के भी atom है, तो carbon dioxide भी आपका क्या है, compound में ही count होगा मैं बोलो बेटा बताईए glucose glucose, glucose बताईए आपका क्या element compound, तो आप खुद बोलो के मैं इसमें तो 3-3 तरह के atoms है carbon के भी है, hydrogen के भी, oxygen के अलग तरह के atoms है, तो यह भी आपका compound ही है, मतलब made up of different kind of atom made up of different kind of atoms तो यह तो बात हो गई हमारे pure substance की, अब आते हैं mixture में, mixture मतलब आपने 2-3-4 तीज़े mix कर दिये mixture दो तरह के होते है homogeneous mixture और heterogeneous mixture what is homogeneous mixture? what is homogeneous mixture? homo का मतलब है uniform तो जिस mixture में composition हो uniform हो पूरा बराबर सेम हो, जैसे sugar of water, अगर आपने sugar को water में mix किया है तो जितना मीठा आपकी first tip है, उतनी ही मीठी आपकी last tip होगी, तो uniformly mix है ना, तो इसी लिए से कहते है, homogeneous mixture तो, it has uniform composition ठीक है बच्चो sugar water बोल लो, आप चाबो salt water बोल लो, सारे ही homogeneous में आएंगे, और heterogeneous क्या है, इसका opposite कर देंगे क्या opposite कर देंगे, non uniform composition ऐसे की, sand and water sand water में क्या होता, अगर mix कर दिया, sand नीचे है जाएगी, उपर पानी होगा, sand पूरी तरह uniform distribute नहीं हो पाएगे, तो यह non uniform mixture, oil water, oil उपड राता रहेगा, नीचे तो आएगा नहीं, तो पूरी तरह evenly distribute नहीं है आपका, that's why it's called heterogeneous mixture, तो definition क्या होगे बच्चो, इसकी non uniform क्या, composition ठीक है example sand plus water बोल दीजे chalk plus water बोल दीजे, oil plus water, आप जितने चाहिए उतने example इसके बना सकते हो ठीक है, तो यह तो पढ़ लिए हमने matter classifier किसमें क्या है, pure, impure क्या होता है, pure, क्या होता है, impure आगे बढ़ते हैं, और पढ़ते हैं हम कोई unit system, तो कुछ-कुछ unit जो है, आपको याद रखनी पढ़ेगी, और वो बहुत काम की unit है, जो बहुत ही जादा use होती है उसकी SI unit को आपको याद रखना पढ़ेगा जैसे कि, जैसे कि बोलू length, length को नापते हैं, तो वैसे length को हम नापते है, kilometer, millimeter centimeter, decimeter, किसी में भी नाप लीजिए लेकिन जो SI unit है, वो क्या होती बेटा length की? वो होती है meter, mass mass बज़र करेंगे, हम kilogram है, kilogram इसकी SI unit है तो mass की kilogram होगे time के time हम बज़र करते हैं वैसे तो बहुत सा unit, hour, second, year, minute, समय कर लीजिए पर इसमें second जो है वो आपकी SI unit है current को किसमे नापेंगे? current को नापेंगे हम ampere में temperature हमारा होता है, beta Kelvin में amount कितना amount है? उसको नापते है, mole में और यही इस chapter में पढ़ना है this is very important, mole ही हमें सीखना है और lunis intensity मतलब की brightness को हम नापेंगे candela में तो यह है सम basic unit जो हमें जाननी है कुछ conversion भी थोड़ी बहुत तो आनी की चाहिए है तो थोड़ी बहुत conversion सीख लीजिए इसमें बहुत साई event रखी गई है यह NCR table ही मिलेगा आपको NCR team में दिया हुआ है table जादा नहीं तो थोड़ी बहुत ही साई याद रख लीजिए जैसे कि मैं कहूंगी बच्चो आपको यहां से लेकर यहां तक या लखे नैनो याद रखे에요 नैनो आपको बहुत जादा यूज होने वाला है और इस chapter में नी आने वाले chapters में भी toyyah बहुत जादा यूज है 1 nanometer होता है 1 nanometer 10 to be power minus 9 बच्छो 1 नैनो मीटर तैन डू नाईन नाईन डहर गाए मिली इमटरीब से गगीन नैनो नाईं में इतरा झोटा रहे धर दिट्वाइन माइक्रों सथे मिन इपर मार कने इतरें वह लोगा मैंक वी आपी पड़ा हुआ है मैं पहले DECI पढ़ा हुआ है और आपने DECA भी पढ़ा हुआ है तो यह सब आपने पढ़े हुए है नानो थोड़ा सा नया है कह सकते कुछ बच्चों के लिए नानो मिली यह सब याद रखे तो यह हमने पढ़ लिया क्या-क्या मैटर क्या होता है मैटर के classification क्या होते है, कुछ units पढ़ी है, और हमने क्या पढ़ा है, उसके बाद हमने पढ़ा है, कुछ conversion दियात कर ली है, हमने length की, चुकि हमें chapter में काम आने वाली है, तो आगे बढ़ते है, और next बढ़ते है, accuracy or precision, तो precision क्या होता है, precision हम बोल सकते है, that close to its own observation, close to its own observation, and accuracy क्या है, पेटा, accuracy होती है, close to the true value, कि true value से कितना close है, आपकी reading, close to true value, अब ये इसका मतलब क्या हुआ, कैसे explain करें इसको, तो इसको समझते है, example की थो, example लेते है, example लें माल लीजे, कि मैंने एक table जो है, जो table 10 meter की है, एक, 10 meter की table है, जिसको मैंने कुछ बच्चों को measure करने को दिया, और बोला इसको number, जो student A था, उसने क्या किया, दो reading ली, first reading में वो कहता है, कि माम इस table की जो length है, वो 8 है, second reading आप लो, उसकी 9 आती है, चलो, ठीक है, दूसरा बच्चा जो student B है, वो कहता है, कि माम, मेरी first reading तो 9 आई, second reading मेरी जो है, वो 11 आरहे है, काफी दूर, काफी अलग-अलग reading आ रहे है, पर ठीक है, चलो. student C आखे मुझे बोलता है, कि मैं मेरी first reading जो है, वो 8.1 है, मिरी दूसर डी जो है, वो 8.3 है, चलो लेलिख मैने reading समझ गई मैं, चलो ले reading, और student D जो है वो बोलता है कि मैं मेरी first reading 9.9 है और second reading जो है वो मेरी ma'am 10.1 है तो ये सब reading लागे उन्हें सामने ला दिये मेरे और बोला कि ma'am देखो मारे result तो पता करते हैं कौन सही है और कौन गलत है तो student A है पहले मुझे बताईए किनकी reading आपस में close close है अगर मैंने A की चीज़ को दो बार नापा और दोनों टाइम सेम आ रहा value उसका मतलब हो सकता ना मैं सही हूँ ठीक है तो किसके reading इन सम्में से अपनी close close है तो अगर आप बात करें C की तो इनकी reading काफी close लग रही है दोर difference तो आए गए आएगा पर काफी close है close to its own observation उसके खुद की observation काफी close है D की जो observation है वो भी काफी close लग रही है पर A और B तो पता नहीं क्या ही नाप कर आए है दोनों reading जो है बहुत ही difference आ रहा है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह रहा कि बेटा C और D जो है यह precise है precise, precise का मतलब होता है close to its own observation अपने ही reading के close close है बार अबास same reading नाप रहे है यह almost same reading नाप रहे है पर A जो है वो पत्चो वो A precise नहीं है यह कि वो कभी east नाप रहा है तो कभी west नाप रहा है वो B वी जो है वो precise नहीं है यह तो बहुत ही गलत है इसने नाइन के साथ 11 नाप लिया है तो बहुत ही खराब किया इसने तो यह तो समलियर प्रिसाइस का मतलब किया है close to its own observation अब इसमें से कौन accurate है वो पता करते हैं कौन किसकी accurate से सबसे अची है तो टेबल के लेंगे तो यहां पर कितनी थी 10 मीटर थी अब इसकी अब दो observation आते हैं इसका average निकालेंगे आप अब इसका अबरेश तो इसका अबरेश तो लगा जिए आठ नौ के बीच में क्या आता है तो निकाल जी अबरेश निकालना आता होगा दिखा देती हो निकालेंगे 8.1 8 प्लस 9 डिवाइड बाइट बाइट 2 9 प्लस 11 डिवाइड बाइट 2 ऐसे आप average निकाल दीजिए यह यह average आएग आपका अब कौन-कौन accurate है देखना है किसकी जो average value है वो true value के एक पले है तो असली value उसी 10 मीटर थी इसका जो average हो तलिए कि उसने नापा होट भाग करें तुछ सिसने एक पंड़न नंग हूआ है तो यह accurate है student c जो है आपका बेटा इसकी जो value आ रहे हो ए sofort है जो है do believe दस्य बहुत हो है real value के तो यह भी accurate यह भी accurate आपका नहीं है और student d जो है तो यह आपका accurate है ठेक है ना तो आप देख पा रहे हैं कि A कुछ भी नहीं है B प्रिसाइस तो नहीं है बट accurate है C आपका प्रिसाइस तो है बट accurate नहीं है D तो आपका दोनों प्रिसाइस भी accurate भी है तो समझ में आगे प्रिसाइस अप्रिडिंग इतने close हो आपका प्रिसाइस तो नेक्स टॉपिक जो है वह अच्छिव डाटन सट्रमिक थियोरी है लेकिन डाटन अभी नहीं पढ़ना है क्यों कि डाटन की थियोरी कुछ लॉज में बेस है डाटन एक साइंटेस है तो यह तो बोलते हम law of chemical combination तो यह सारे law पढ़ने के बाद ही हम डाटन की थियोरी में आपाएंगे क्या है यह कुल मिला के बेटा five law है one by one in law को हम चलो study करते है तो पहला law जो है हमारा वो है law of conservation of mass law of conservation of mass क्या कहता है बेटा conservation of mass मतलब क्या mass has conserved मतलब जितना mass पहले था उतना ही mass बाद में है conserved मतलब होता है बराबर है जितना पहले था उतना बाद में है change ही नहीं हुआ तो अगर मैंने कोई reaction करी है तो जो mass होगा किसका reactant का पहले मतलब reactant का ही reaction के बाद जो mass और दोनों equal होंगे होंगे mass कभी change नहीं होगा conserved है तो मतलब mass of reactant during a reaction is equal to mass of किसके बच्चो इस इकवर to mass of products और ऐसा क्यों होगा mass is conserved मतलब mass क्योंकि ना घटता है ना बढ़ेगा हमेशा बराबर हैगा तो we can say that mass can neither be created nor be destroyed मतलब ना तो mass कभी घटेगा और ना ही mass कभी बढ़ेगा mass हमेशा same रहेगा reactant का mass प्रट के mass equal रहेगा तो माल लीजे example समझते है कि माल लीजे मैंने A और B को मिला कर C बनाया है और माल लीजे कि A का जो है 3 gram mass है चलो एक काम करो इसको एक कोई element compound लेकी समझ लो माल लीजे carbon plus oxygen से मैंने बनाया है CO2 carbon माल लीजे 3 gram है oxygen माल लीजे आपने 8 gram लिया है तो बच्चों बताइए कितना बनेगा CO2 प्रपोर्शन मतलब होता है ratio तो इसका मतलब हो गया कि यहां क्या होने वाला है यहां पर fixed ratio हैने वाला है जैसे कि अगर हम बात करें water की water आपका बनता है hydrogen oxygen से formula होता है H2O तो बेटा बताईए water में H और O का ratio क्या है by mass तो H और O मतलब hydrogen oxygen का ratio क्या होगा हम निकाल रहे है ratio किसका by mass hydrogen oxygen का in water तो H का mass होता है 1 यू सब जानते है कितने H है water में 2 H है H का mass 1 है तो H2 का कितना हो गया 2 hydrogen का 2 into 1 oxygen का जो mass होता है 16 यह भी अबको पता है तो ratio कितना हुआ 216 मतलब 1 is to 8 इसका मतलब हुआ जब जब आपने water की बात करिए चाहे water कहीं से भी आया हो हमेशा जो formula है वो H2 रहेगा जब जब formula H2 रहेगा ratio will always be 1 is to 8 यही तो आया है इस formula से ratio तो hydrogen oxygen हमेशा combine करेंगे 1 is to 8 के ratio में तो इसका हम कह सकते है मतलब कि when 2 और more elements combine water में 2 elements जब रहे हैं वेशा 2 elements हो we can have more than 2 elements तो when 2 और more elements combine क्यों क्यों combine कर रहे to form compound कैसे hydrogen oxygen ने combine किया क्या बनाने के लिए water compound बनाने के लिए so they always combine कैसे they always combine in a fixed ratio हमेशा fixed ratio में combine करेंगे किसका ratio है ratio किसका है ये ratio by mass है ये जैसे कि hydrogen oxygen ने combine किया क्या बनाने के लिए water बनाने के लिए हमेशा ratio क्या fix होने वाला है 1 is to 8 ठीक है इसको थोड़ा सा और अच्छे से थोड़ा elaborate करते है तो माल लीजे कि H2O का ratio जब 1 is to 8 है इसका मतलब हुआ 1 gram hydrogen को बेटा 8 gram oxygen की ज़रूरत है water बनाने के लिए इसका मतलब ये होता है अगर आपने 2 gram hydrogen लिया है तो आपको 16 gram oxygen लेना पड़ेगा ताकि ratio maintain रहे अगर आप 8 gram लोगे oxygen तो ratio कैसे maintain रहेगा ratio हमेशा fix रहता है एक के साथ 8 दो के साथ 16 अगर आप 3 gram लोगे hydrogen तो बताइए कितना बनेगा बताइए हाँ बिलकुल ये बनेगा 24 gram of oxygen तो ratio हमेशा 1 is to 8 का ही रहा तो अगर मैं आपसे question पूछू हूँ बेटा की आपने 1 gram hydrogen लिया और आपने 9 gram oxygen लिया तो बताइए क्या होगा क्या ये water बनेगा ये बनेगा थोड़ा वीडियो पॉस करिए और सोचिए क्या ये water बनेगा कि नहीं बनेगा और बनेगा तो फिर ratio तो maintain कैसे रहेगा फिर तो बच्चो इसका अंसर ये है कि आपने जब 1 gram hydrogen लिया है तो वो तो 8 gram oxygen से combine करता है ना तो इसमें से only 8 gram oxygen जो है वो used हो जाएगी and 1 gram oxygen जो है left हो जाएगी कोई mixture नहीं है जितना बंचा है अड़ कर दो ratio fix है water का तो एक के साथ 8 ही जाएगा है ना तो इसलिए 9 gram नहीं होगा उसमें से 1 gram बचेगा तो बनेगा पर 1 gram oxygen बच जाएगी यही तो है ratio of fix proportion ratio of definite proportion तो I guess आपको समझ में आगया होगा तो move करते हैं next law के उपर जो law है हमारा law of multiple proportion तो law of multiple proportion क्या कहता है तो यह बोलता है कि आप अगर आपके पास 2 elements है माल लीजे carbon और oxygen है और अगर 2 element multiple compound बनाते हैं तभी तो नाम आया multiple if two elements for multiple compound माल लीजे carbon oxygen CO भी बना रहा है और CO2 भी बना रहा है तो by fixing the mass of one element जिसे carbon का mass fix करते हैं carbon का mass कितना हैं 12 है और यह उस तरफ यह carbon है mass कितना रहेगा mass आपका 12 भी रहेगा तो by fixing the mass of carbon ठीक है oxygen का यह oxygen का ratio कि आएगा by mass तो कितने oxygen का mass कितना है 16 और बेटा जी हाँ oxygen का mass कितना है 2 oxygen atom है तो कितना होगा 32 तो ratio कितना हो गया 1 is to 2 तो क्या कह रहा है when two elements combine to form multiple compound multiple compound जबरी दो हो 3, 4, 5, 6, 7 कितने भी हो सकते to form multiple compound on fixing fixing the mass of one element carbon का marks fix कर दिया आपने तो क्या देख रहे है the ratio of the mass of किसका another element जो हमारा है जो हाँ पर oxygen है क्या कर रहा है BSA simple ratio तो लिखते हैं इस लोग को when two elements याद रहे हैं यह से two element पही लगता है combine to form बोलिये मेरे साथ to form क्या to form multiple compound so क्या on fixing क्या fix करें बच्चों हम on fixing the mass of the mass of one element the mass of another element क्या कर रहे है bears क्या a simple ratio जैसे कि यहाँ पर one is to two का आया CO और CO two है बच्चों अगला example और समझते हैं मान लीजे H और O कर माइन करते हैं if you combine hydrogen gas and oxygen gas तो दो त्रे के point possible है या तो आपको water मिल जाए या आपको मिल जाए hydrogen peroxide अब बेटा बताइए water में ratio कितना होता है अभी तो पढ़के आयों कितना होता है 1 is to 8 है ना चली एक काम करते है पहले एक काम करते है किसको fix करना है तो यहाँ पर एक काम करिए hydrogen को देखिए hydrogen कितना मास है 2 यहाँ कितना मास है 2 तो यहाँ पर दोनों में hydrogen fix कर दिया है तो बच्चों फिर उता ही oxygen का mass कितना है यहाँ यहाँ oxygen का से 16 यहां कितना है है जब हमने मायश कर दिया तो मांस का रेश्यो आ रहा हो वह उस्तु टू में आ जो लो नियुकर ने बताया तो यह कहता है कि दोनों का रेश्यो को और वह सिंपल रेश्यो मिलेगा चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स लो है बेटा-मारा गेल आप दुबारा भी पढ़ने होने चाप्टर फाइफ में गेल उस्तेश्च लोग और गैसे वालिम क्या होता है तो यह बोलता है बच्छो वेन गैसे कंबाइंड समझेंगे एक्जामपल से समझेंगे बच्छो ओंड वरी वेन गैसे कंबाइंड या तो गैस कंबाइंड कर र और अर प्रड या तो बन रही है तो र्याक्कर रही या बन रही है माल लीज़े किसे क्या बनता है इसे कंबिडेशन से इसे बनता है नह्चिर विच इस कॉल्ड अमूनिय तो भन्त गैसे कंबाइंड और प्रड्यूस देः बिर असिंपल रिश्यो अ यह भी simple ratio बेर करते हैं किसका ratio by volume at constant temperature and pressure temperature and pressure क्या बोलता है यह बोल रहा है जब आपने gases वो combined किया है या gases बनी है ठेक है तो अगर आप से balance करेंगे तो क्या होगा यहाँ 3 लगा दीजे यहाँ 2 लगा दीजे है तो जो ratio by volume है बेटा by volume ratio क्या होगा तो यहाँ देखिए है नाइट्रोजन जो है वो कितना है one volume कैसे पता जला one volume है नाइट्रोजन के आगे coefficient है जो stoichiometer कुछ आगे लिखी नहीं हुए तो लिखा नहीं तो वन मानेंगे ना हाइट्रोजन कितना है देखो 3 है तो मतलब 3 volume और अमोनिया है नहीं से कितना बन रहा है आगे 2 लिखा होगा है stoichiometer 2 है coefficient 2 है तो 2 volume इसका मतलब यह है कि एक volume nitrogen combine करती है 3 volume of hydrogen से बनाती है कितना 2 volume of ammonia ठीक है तो ratio कितना आ गया 1 is to 3 is to 2 यह तभी होगा जब क्या हो constant क्या हो constant temperature and pressure at constant T and P क्योंकि अगर आप temperature बढ़ा दिया तो बेटा गैस का भी volume बढ़ जाएगा pressure बढ़ा दिया gas का volume घट जाएगा temperature pressure must be constant आकि आप observe कर पाओ कि रेशो का जो volume का ratio है वो आपका क्या है simple ratio है अगर मैं आपसे पूछूँ कि माल लीजे question मैं आपको ऐसे देदू कि अगर मेरे पास 2 liter N2 है तो बताए 2 liter nitrogen के लिए है कितना hydrogen required to form ammonia तो बेटा ratio देगे न आपको 3 का है तो अगर दो लीटर है एक एक वॉल्यूम एन्टू थ्री वॉल्यूम आपका क्या ले रहा है hydrogen gas ले रहा है कि ratio 1 is to 3 का था तो अगर आपके पास 2 liter है N2 लीटर एमिल कुछ भी हो वॉल्यूम किस भी उन्ट सरकती है तो आपका कितना बनेगा बेटा 2 into 3 तो डबल कर दोगे इसको भी तो कितना बनेगा 2 into 3 liter of H2 मतलब 6 liter लेगा यह H2 तो अगर आपने 2 लिया है 2 वॉल्य तो यह 6 वॉल्यूम लेगा तो बताओ बेटा कितना बनेगा मोनिया तो डबल कर दोगे ना इसको भी क्यों क्यों कि ratio is always fixed अब simple ratio बेर कर रहा है तो कितना होगा 4 वॉल्यूम तो यही कहता है गे लुसेस law क्या गैसेस वॉल्यूम ठीक है अब बढ़ते है next law के तरफ जो है हम हमारा Evagadro's law Evagadro law भी जो है बेटा यह भी आप क्या है यह भी आप पढ़ने वाले हो किसमे chapter 5 में दुबारा से यह क्या कहता है यह कहता है equal molecule of gas at constant temperature and pressure at constant temperature and pressure have occupy कि इसका मतलब किया है कि अगर आपने मालीजे दो गास ली यहां पर एक कंटेनर है यहां पर एक irrespective of the gas, कोई भी है, different हो, say, doesn't matter, अगर दोनों के molecule बराबर है, बराबर है, मान लीजे, इसमें आपने ले लिए, आपके 200 molecule, 200 molecules ले लिए और oxygen के भी आपने 200 molecule ले लिए और दोनों का temperature और pressure बराबर होना चाहिए, constant TNP, अगर आपने अगर इन दोनों के molecule सेम है, तो बेटा, इन दोनों की volume भी क्या होगी? volume भी सेम होगी, कितनी होगी वो आगे जानेंगे, ओल कॉनसेप्ट में, पर दोनों की volume सेम है, तो अगर molecule सेम है, तो volume ही सेम है, चाहे वो कोई भी gas हो, अगर आप nitrogen और ammonia compare कर रहे हैं, तब भी ऐसा होगा, कोई भी दो gases ले रहे हैं, पर दिहान रहे, ये law स्रिफ gas के लिए हैं, तो यहीं, इसी के स्था खतम होते हैं, हमारे सारे law पहला, दूसरा, तीसरा जवाता, पांच वाँ पांच law पढ़ लिए हैं, next move करते हम इस law का, यूसरा के जब थियोरी आई, वो थी हमारी direct atomic theory, तो start करते हैं, प्यारे बच्चों, direct atomic theory, पर उससे पहले एक question देख लेते हैं, ये question है, ठीके, अब आपको बताना है, कि ये question किस law का है, ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है, phosphorus जो है, जो combine करता है oxygen से, तो दो oxide बना रहा है, एक बना रहा है, P2O3, एक बना रहा है P2O5, तो two elements compound कर रहे हैं, और ये दो compound बना रहे हैं, दो compound बना रहे हैं, एक नहीं, दो, ठीके, तो बताए, कौन सा law आपका, can be proved by the weight of P and O, P और जब mass लोगें, तो कौन सा law आप उसे prove कर साथ, तो कौन सा law follow कर रहा है, two elements combined forming two compound, या three, या four, five, कौन सा law है, कौन सा law है, वीडियो पॉस करें और सोचें कौन सा law है, हम, तो समझ में आया कौन सा law है, तो इस law जो यहां use होने वाला है, यह है law of multiple proportion, बच्चों क्यों हो क्यों कि multiple याद रखो, जब compound 2, 3, 4, 5, 6, multiple बने, दो element combined to form multiple compound, वहीं पर जब हमेशा लागेगा multiple law, ठीक है, इसे माल लीजे question ऐसा आगया, कि XOR O का combined कर दिया, और आपका XO2 भी बन रहा है, X2O भी बन रहा है, X2O3 भी बन रहा है आपका, X2O5 भी बन रहा है, तो बताएगे कौन सा law लग रहा है, तो यहां भी वही लग रहा होगा, कौन सा law, law of multiple proportion, क्यों बच्चों क्यों कि multiple compound बन रहे है, जब जब दो element multiple compound बनाएंगे, तब तक यही law लगेगा, ठीक है, question समझ में आया, तो चलते आगे बढ़ते हैं, towards the next theory, which is called Dalton's atomic theory, क्या बोलती है theory, तो Dalton's theory ने सारे law यूज़ करके अपने कुछ पॉस्चुलेट्स दिये, क्या दिये बच्चों, पॉस्चुलेट्स दिये, कुछ बाते बताएं उने कि ऐसा ऐसा होता है, क्या बोला है, उने पहली बातों बताएं, जो कि हम बच्च-पन से पढ़ते आ रहे हैं, क्या बोला है ने, कि matter is made up of किसे बनता है, सब बोलते हैं मेरे सार, matter is made up of smallest particle, बच्चों क्या बोलते हैं, उन atom word कहा था ना, atom word बोला था, atom word बैसे बोला तो Greek word से आया है, लेकिन Dalton ने फिरस बात को लिखा थे और होता है, फिर उने बोला that atom is क्या, atom is individual, divide नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, सब जानते हैं, सबसे smallest अगर यहीं है, तो क्या divide कर लोगे इसको, तो it individual and क्या बच्चों, indestructible, इसको आप destroy नहीं होता है, क्योंकि atom को भी destroy नहीं होता है, जितना atom आपने लिया है, reaction से पहले, reaction के बाद भी बच्चों उतने ही atoms होते है, ठीक है, तीसरा, तीसरा बोलता है, अगर atom same elements के है, atoms of same elements, are identical in shape, size and chemical properties, तो यह बोलता है, अगर आपने दो atom लिये हैं, तो उनों same element के, माल लिजे, मैंने दिल्ली से लिया एक atom, जो की है carbon का, और आपने माल लिए चले गा, जम्मू कश्मी लेने के लिए, वो atom carbon का, अगर carbon का ही atom लिया है, और अगर वो अलग-अलग है, जिसे माल लिजे, मैंने लिए carbon का, और आपने वही सही ले लिया nitrogen, तो क्या यह same होगे? नहीं, तो atom of same element are similar, and atom of different element are not similar, तो लिख लिजे आगे, and atoms of different elements are different, मतलब इसी का ही बच्चो, वाइजा वर्सा होगे है, ना, shape, size and chemical property. नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट बोलता है यह, कि atoms combine, जब atom combine करते हैं, क्यों कर रहा है combine, ऐसी कर रहे ही क्या? तो compound नहीं ना बबाब उनको, है ना, तो जब atom combine करते हैं, to form compound, they always combine a fixed proportion by mass, in a fixed ratio by mass, यह है हमारा proportionate, atoms combine to form compound, always, कैसे, बोलो कैसे, in a fixed proportion, किसका रुपोर्शन, किसका रुपोर्शन, mass कर रुपोर्शन, भाई, mass कर रुपोर्शन, और किस कर रुपोर्शन होगा, भाई mass, अच्छा मेरा यह question है आप से, आपको इस चार पॉस्टिलेट में अभी तर, कोई law नजर आता है, क्या आपको इन चार पॉस्टिलेट में कोई law नजर आता है, तो मुझे तो नजर आता है, मुझे बताइए बेटा, इस चार पॉस्टिलेट में law नजर आता है, जिसलिका mass क्यों है, आटम का ही mass है वो, तो जब आटम ही घटेंगे बढ़ेंगे नहीं, तो क्या mass घटेगा बढ़ेगा, कभी नहीं, तो यही है law of conditional mass, उस law से डाल्टन ने थियोड़ी दी अपनी, कि आटम कभी खतम ही नहीं होते, ना कभी बढ़ते हैं, कि mass हमेशा सेम नहीं था, इसी वज़े से, और डाल्टन ने कुछ देखे, आटम कि भाई, सेम है कि नहीं हो रहे सेम, डाल्टन ने तो लगाया ना अंदाजा कि जब mass conserve है, तो आटम भी काम संजर होंगे, ठीक है, और बताईए कुछ और लॉव नज़र आ रहा है, कोई और कहीं कुछ लॉव देखा होगा, बताईए, सोचिये, सोचिये बच्चो, सोचिये, तो यहाँ पर आजाईए, और देखे वेटा, यह, यह, बताईए, यह कौन सा लॉव है, तो बच्चो यह है, लॉव बिल्कुल सही, लॉव देफिनेट, क्या, प्रोपोर्शन, देखो भई, उसमें तो वई काता है, तो यहाँ पर लिख दी, तो जो मारा नेक्स टॉपिक है, वो है, रिलेटिव एटॉमिक मास, यह अतॉमिक वेट बोल लीजिए, यह क्या होता है, तो इसको रिलेटिव का मतलब होता है, कमपेरिटिव, मतलब कमपेरिजन करके निकाल वाँ मास, इस समस्ते एक्जाम्पल से, मान लीजिए एक टेस्ट हुआ, जिस टेस्ट में तीन बच्चों ने पार्टिसपेट किया, राम ने पार्टिसपेट किया, शाम ने पार्टिस तो बूलेगा मैं मेरे राम से दुगने टू टायम से उसे रोहन से रोहन तुप्मारे कितने है रोहन नहill时候 3 times है, तो यह 2 times 3 times क्या है, क्या है, रोहन की शाम के actual marks है, नो यह है उनके relative marks relative marks जो relate करें मैंने राम से, और यह वाले थे उनके actual marks, तो समझ में आगया होगा आपको मतलब, कि relative का मतलब क्या होता है, तो कुछ वैसे ही करने वाले, कैसे निकाल relative marks हमने, हमने राश शाम के marks रखे, शाम के marks, और divide किसे किया, हमने divide किया राम के marks से, तो relative marks निकालने के लिए, जिसके marks निकाल रहो हो, उसके marks उपर और नीचे जिससे compare कर रहो हो, उसके marks नीचे, तो वही अगर आपसे पूछूँ कि बच्चों बताओ, कि relative atomic mass, आप कैसे find करोगे, relative atomic mass, अगर मुझे निकालना है, किसी element का माल लिजे, ओ का निकालना है, कैसे निकालते, क्या formula होता है इसका, तो जिसके marks निकालना है, उसके उपर actual mass रिखेंगे, that means, mass of one atom of oxygen, कौन सा mass, actual mass, जो होता है, जो कि बहुत ही कम होगा, और divide में रहेंगे, divide रहेंगे, mass इससे हम compare कर रहे थे, किससे compare कर रहे हैं, या राम से compare कर रहे हैं, नहीं, marks थोने निकाल, अब तो हम तो mass पता कर रहे हैं, तो हम compare कर तेक standard से इसको हमने लिए कर रहे हैं, और पूरे carbon से compare कर रहे हैं, हम उस carbon का, अगर हम उसे कुछ हिस्सा में बांट दे, तो बेटा, जो उसका एक हिस्सा है, 12 हिस्सों में बांट दो carbon को, तो जो एक हिस्सा है, that is 112 portion, उससे compare कर रहे हैं, तो we are comparing, किससे 1 atom of, किसका 1 12th of carbon 12, तो हम compare कर रहे हैं, mass of 1 atom, किससे compare रहे हैं, किसका 112, पूरे carbon से comparison नहीं हो रहा है, बच्चो, 112 से comparison हो रहा है, किसके carbon, 12 वाला carbon, इसका mass 12 है, this is the rated-all mass formula, next है, atomic mass unit, इसी को ही बोला है, हमने AMU, AMU होता है, तो AMU क्या है, AMU, 1 AMU के value रखे है, या 1 AMU होता है, 1.66 to 10 to the power minus 24 gram, बेटा, यह है, actual value 1 AMU, अगर मैं बोलती है, oxygen का mass 16 AMU है, तो real mass कितना है, oxygen ग्रैम में, real mass जो होगा, बेटा, 16 into 1.6 10 to the power minus 24 gram, इतना होता है, ग्रैम में oxygen का mass, जो कि बहुत कम है, इतनी कम value को बोलना और याद रखना बहुत मुश्किल है, इसलिए अगर बोलना और याद रखना बहुत मुश्किल है, इसलिए AMU करा है, जो कि एजी वे में 16 बोलो, 16 याद रखो, easy है, अगर मैं पूरा 14 gram नहीं होगा, 14 amu होगा, gram में इसका mass होगा, इतना, ठीक है, तो यह difference है, amu ग्रैम में, यह एक atom का mass है, एक atom का, एक atom का mass हमने amu में find के है, amu में, gram में इतना आएगा, जो कि बहुत कम है, इसलिए हम amu करते है, आगे बूफ करते हैं, तो बेटा, हम जब atomic mass की बात करते हैं, तो हम दो तरीके से नापते हैं, कभी-कभी हम amu कर लेते हैं, आज कल तो you use कर रहे हैं, not amu, हम you use करते हैं, और कभी-कभी हम gram use करते हैं, तो कहां पर amu करते हैं, कहां पर gram use करते हैं, amu हम करेंगे जह हम बात करेंगे, एक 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 कारेंटी है, और जब हम एक मोल की बात करेंगे एक मोल मोल क्या उता बताओंगे अभी आपको मुल का मतलब और मोल एक quantity है और जब हम एक मोल की बात करेंगे तब हम ग्राम का यूस करेंगे जैसे कि अगर ने बोलू की oxygen का मास अगर बोलो 16U है इसका मतलब यह मास है one atom of oxygen और तो यह क्या हो गया यह हो गया मौल का मास तो एक एक मॉल का होता है अगर मैं चुलो आप से पूछते हूं मुझे बताइए अगर नैं बोलूं की भाई हाइड्रोजन का मास एक हाइड्रोजन का मास वन 1 amu 1 u है तो 1 a m u कितने hydrogen atom का mass है ये एक atom का mass है वन atom of hydrogen आप मैं लिखण 1 g घ्राम है तो यह किसका maas होगा ये 1 mole of hydrogen का होगा तो यह difference है dufference a mu और gram है a mu 1 mole के लिए होता है इसके साथ याद रखिए कभी-कभी हम इस gram को कभी-कभी है हमेशा ही इस gram वाले मास को हम जानते हैं ग्रैम अटॉमिक मास से हम ग्रैम अटॉमिक मास का ही मतलब होता है कि जो मास ग्रैम में होता है मतलब वो एक मोल का मास है तो जी एम बोलेंगे ग्रैम टॉमिक मास तो यह जो है ग्रैम अटॉमिक मास अगर आप से नाइट्रोजन का बेटा कितना कितना होगा आपका मान लीजए कार्बन का तो आप भूलोंगे मैं 12 ग्राम है थो ग्राइम मॉले में होते हैं यही डिफिरेंस है अगर यह आटम की बारी है तो हम हम घ्राइम मास्ट करेंगे हैं लेकिन अगर मॉलीक्योल की बात कर रहे हैं तो मॉल्ट्यूल में सेम होता है, amu होता है, gram होता है, amu फोर किसके होगा, one molecule के होगा, और gram जो होगा बच्चो, one mole के लिए होगा, जैसे कि अगर आपका जो मास है, वो आपका 44, क्या है, यू है, 44, यू है, 44, यू है, आपका one molecule का मास, लेकिन अगर मैं बोलो, 44 gram है, तो यह मास किसका है, यह मास होगा, आपका one mole का मास, ठीके, तो अगर u में है, amu में है, तो अब इसी बात है, आप यूज करोगे, आपका यह, एक molecule, एक atom का होगा, लेकिन अगर यह gram में होगा, तो यह आपका one mole का होता है, ठीके, तो याद gram molecular mass, gram में होता है, मैं अगर आप से पूछ हूँ, आप लोगों से, कि बच्चो, मुझे बताइए, कि oxygen gas, वो molecule ही तो है, O2 का, O2 का, बताएए, gram molecular mass कितना है, तो आप लोगे क्या, आप लोगे 32, तो O का 16 होता है, तो O2 का 32 ही होगा, 32 क्या है, यह बोलोगे, gram बोलोगे, बताओ, तो मैं पूछा, gram molecular mass, मतलम में ने पूछा, एक मोल का, gram molecular mass, ग्राम में तो होता है, तो 16, नहीं, 32 gram, 32 gram is the answer, तो हमने सीख लिया है, gram atomic mass, gram molecular mass, amu में मतलब क्या होता है, और rated atomic mass का मतलब क्या होता है, and 1 amu equal to कितना होता है, gram में, आगे पढ़ेंगे हम, mole concept, which is very very important, तो चलिए, start करते हैं, mole concept, तो हमारा जो next topic है, वो है, mole concept, जो की बहुत important topic है, इसम को समझते हैं, और इसमें based कुछ questions करत है, तो mole concept में क्या है, तो mole से पहले समझते है dozen, सबको पाई dozen मे मतलब क्या होता, कि मैं बोलू बच्चो की बताईए, 1 dozen equal to how much, आप बोलो के मैं, 1 dozen equal to 12, अगर मैं बोलू के मैं, 1 dozen पें में, कितने पेंस होते है, तो आप बोलो के मैं, 12 पेंस होते हैं, आगर मैं loft, रज़र से तो कितने हो गए 24 बनाया क्यों है सिंपल करने बनाया है 24 बोलने से अच्छा है दो दसन तीन दसन चार दसन यह बोल दो वैसे ही 12 होता है तो मोल का मतलब होता है बच्छो एक मोल में इतनी कॉंटिटी होती है मोल एक मोल के इतनी कॉंटिटी कितनी कॉंटिटी इतनी इस नंबर को हम एवगाड्रोस नंबर भी बोलते है एवगाड्रोस नंबर ही बोलते है symbol use करते N capital और एक मोल में इतनी कॉंटिटी होती तो अगर मैं आफसे बोलूं कि मेरे पास एक मोल पैन है तो कितने पैन होगा है मेरे पास तो बच्चो मेरे पास तो बहुत सारे पैन हो गए इतने सारे पैन हो गए है लेकिन उसारे पैन कौन खरिदेगा आप तो दो होगा जहाँ बहुत जादा है कितनी जादा इतनी जादा है इतनी जादा इतनी बड़ी और वो कौन होंगे, वो होंगे atoms और molecules, तो जो mole word है, ये word atom molecules के लिए, ions के लिए यूज के लिए यूज के आयाता है तो इसलिए mole का मतलब होता है अवगैडरोस नंबर के एक पल और mole जो है हमारा ये यूज करते हैं small quantity small things जो की बहुत ही microscopic होती है, atom molecules और iron में अब इस में से question कैसे आएंगे तो बेटा, सारे question का एक ही तरीका करने का, वो है unitary method ठीक है, अब मैं करूँगे आपको मैं एक लिखती हूँ एक formula लिखती हूँ वो एक formula है, एक brahmastra है, जो हर जगा जाके apply कर दीजेगा answer आजाएगा, बस एक चीज़ याद रखनी है वो formula क्या है, वो relation क्या है, वो देखिए, relation ये है बस इसे हमेशा याद रखिए that, बच्चो, 1 mole is equal to what? GAM what is GAM, GAM मतलब gram atomic mass, या फिर gram molecular mass GMM, equal to beta क्या, equal to 6.022 10 to the power 23, या तो ये atoms होंगे इतने, या इतने molecules होंगे मतलब बताएंगे, रुक्ष जागी थोड़ा सा weight करिए, और equal to 22.4 liter, ये क्या है, ये volume है ये volume है at what? at STP, बेटा, STP क्या होता है STP का मतलब होता है standard temperature and pressure मतलब temperature जो होगा, वो आपका होगा 273 Kelvin pressure जो होगा, वो आपका होगा 1 bar तो इस temperature में, इस pressure में ये gas का volume दे रखा है जो कि एक mole में इतना ही volume होता fix है, चाहिए कोई भी gas अगर आपके पास equal molecule है, equal moles है तो आपके पास volume fix होती वो इतनी ही volume है at this temperature pressure वो को temperature बढ़ाओगे, ये pressure बढ़ाओगे तो volume will keep on changing तो ये relation याद रखिए अब इसे use कैसे करना है तो चलिए बताती हूँ कैसे use करना है आपको ये relation तो relation आपको याद है बच्चो relation आपका ये है use करते है इसके लिए इसको hydrogen gas के लिए hydrogen gas hydrogen gas बोले तो बच्चो क्या hydrogen gas बोले तो H2 तो प्यारे बच्चो H2 के बात करें तो H2 में 1 mole equal to कितना होगा अब H2 तो molecule है तो molecule के लिए use करेंगे क्या gram-molecular mass ये ही use करें gram-molecular mass ये ही use करेंगे what is the gram-molecular mass of H2 तो खाली कुछ नहीं निकालना है mass और ये हमेशा क्या होगा gram में होता है तो 2 gram because H का 1 mole of hydrogen 1 gram होता है तो 2 तो आपका hydrogen का 1 H का mass जो होता है 1 gram होता है तो H2 का जो होगा 2 gram होगा और equal to आपका क्या? equal to इतने numbers ये number equality number क्या है? अटा है molecule है? तो depending on question जिसे H2 है H2 तो हमारा क्या है? molecule है sodium की बार करें sodium में क्या atom होता है तो ये number जो होंगे इतने atoms होंगे अगर question molecule है तो molecule होंगे atom होंगे और equal to क्या? 22.4 liter at what? STP standard temperature and pressure ये relation में लिख लिया अगर वही बात करूं बेटा बताए ओटू के लिए क्या होगा? बताए ओटू के लेशन के लिखेंगे सब लिखेंगे मेरे साथ 1 mole is equal to कितना? is equal to 32 gram okay O का 16 होता है double कर देंगे और equal to इतने क्या? atoms की molecule? बिल्कुल सही molecule और कितना volume? 22.4 liter at STP शुक्कि volume is always fixed for 1 mole अगर आड्रोस होने कहा था, ठीक है? अगर मैं आपसे पूछती हूँ बेटा 1 mole में इतना gram है? 1 mole में इतने molecule है? 1 mole में इतना volume है? तो मुझे बताओ hydrogen में 2 mole में कितने होंगे? कितने gram होंगे? बताए कितने gram होंगे? तो आप बोलोगे मैं खुद दिख रहाए आपको एक में 2 है, तो 2 में 4 gram होंगे नहीं होंगे? मैं पूछती हूँ बताओ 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 दो mole hydrogen में कितने molecules होंगे? कितने molecules होंगे? तो बई 1 mole में अगर इतने molecules हैं तो 2 में double कर दो, double मतलब हो गया 2 multiply कर दो इससे करके दिखाओंगे multiply आपको भी है कैसे करते हैं? 6.02 10 to the power 23 6.02 10 to the power 23 multiply करो तो ये आपस में होंगे याद रखना 12.044 10 to the power 23 तो इतने molecules होंगे आपके 2 moles के अंदर अगर आपको बताओ बताओ बेटा 2 moles में कितना volume होगा? volume, volume, एक में 22.4 है 2 में कितना होगा? 2 में होगा 2 into 22.4 लीटर, आटास्टी भी मतला 44.8 लीटर ऐसे करा मैंने कुपेशन बहुत सिम्पल oxygen का रिलेशन पताओ आपको लिखना भी आया रिलेशन तो बताओ बेटा oxygen के 2 moles में कितना मास होगा? तो एक में 32 में कितना होगा? वोसे multiply कर दे कितना होगा? अगर ना बोलती हूँ, बताओ आपको लिखन के 2 moles में बच्चों, कितने molecules होगे? कितने molecules होगे? कैसे करेंगे? तो एक में कितना है? इतने molecules से relation कहरा है? दो में कितना होगा? डबल कर देंगे? तो सेम, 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 सेम सब कुछ वैसा ही है इतने molecules, मददद 12.04 पो 10 ने पावर 23 molecules, ठीक है? चलिए, थोड़ा क्वेशन को कॉंपलेक्स करते हैं यह तो बहुत सिंपल कर लिया हम लिए थोड़ा कॉंपलेक्स करते हैं बात oxygen की करते हैं, पर question थोड़ा change करते हैं, question अगर यह पुछे आप से कि बताइए, मेरे पास 50 gram oxygen है ठीक है? और पुछे, बताओ कितने moles होंगे 50 gram oxygen में How much gram? What is a mole in 50 gram of oxygen? जब भी ऐसे questions आए आप सिधा relation में चाहिए बात यहांद सुनदा आप सिधा relation, relation यादा relation, relation में जाए देखे, relation में gram और mole का relation कहां लिखा होगा है? तो यह है gram का relation, mole के साथ सिर्फ वहीं देखिए, बागी सब को दुन्दुला कर दीजे अपनी आखो से ठीक है, mole की और volume छोड़िए gram mole की बाद है, gram mole को देखी खाली तो यह देखिए और relation को कॉपी करेए, अब कैसे लिखना relation को, relation को ऐसे लिखना है, इसको आता है unitary methods, अच्छी बाद नहीं आता हो, भी सीख ले कैसे लिखना है? तो बेटा, जो चीज आप से पूछी जाती है, आप से mole पूछा कया है तो relation को इस तरह लिखिए कि mole जो है हमेशा राइट साइड आती है, unitary method लगा, यह कुछ नहीं ठेक है, तो 32 gram में एक mole है, unitary में हमेशा unit का बताते हैं, बतब एक का बताते हैं, तो 32 में एक है न, तो 1 में कितना होगा? तो 1 gram में हो जाएगा, 1 by 32 mole, यह है एक gram में, अब question एक कुछा कितने gram का था, अब हम question देखते, 50 gram बोचा था, 50 gram में कितना होगा बेटा, 50 into 1 by 32 mole, क्या आपको करना आया, ठीक है, नहीं आया, दुबारा से इसी कोशनों करिए, और फिर आगे move करिए, next question में, अगला पर दूँ, मैं बोलू बच्चो, मताइए 50 gram oxygen, वहीं, same question, oxygen है, बताओ बच्चो इसमें, कितने molecules, कितने molecules होगे, कितने molecules, कितने molecules होगे, कितने molecules होगे, तो क्या करना, देखो, मैं, देखो, मैं तो मैं थो पहले moles निकाल लेती हूं, तो अभी हमने मोल्स निकाल लियोमोल्स कितने मैं, इतने doubles है ₱च W__ में इतने oils है, मतला, 50 Wave में, आपके पास 30 Careful पास ये moles है, अब रले एक다면 मोल में इतने molecules है, तो बताओ इतने मोल्स में कितने होंगे तो एक मोल में आपके इतने मॉलिक्योल्स है तो 50 by 42 मोल्स में कितने होंगे क्या करोंगे वच्छो कुछ नहीं करना है मॉल्स में करें तो इसको हम एने वोलते हैं इसका आंसर क्या होगा चलो क्वेशन जो है वो यह है आपका चली वीडियो पॉस करें और सॉल्फ करें इसको और मैं भी बताती हूं सॉल्फ करके जब आपका हो जाए फिर प्ले करना कैसे करेंगे देखे बच्छो सॉल्फ करते इसका रिलेशन याद है रिलेशन क्या है ऑक्सिजन का वन मोल इस इक्वल टू कितना 32 ग्राम इस इक्वल टू कितने उसने पूला है 48 ग्राम में कितने मोल होंगे तो कितने ग्राम में कितने मोल लिख लो इसको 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 बेटा एक gram में unity लगाओ, एक में कितना होगा? तो 1 by 42 हो जाएगा तो बेटा, 48 gram में फिर कितना होगा? multiply कर तो, एक में अगर इतना है, तो 48 में कितना होगा? 48 multiply करो और क्या? तो क्या हो गया? ये हो गया हमारे 48 by 32 moles आया? तो ये हमने question कर लिया? चलो, अगर आपका सही वांसर था, good नहीं था, अगला question करो अगला question है हमारा, ये वाला question चलिए करते, इसमें बात करा है nitrogen gas की चलिए सब लिखेंगे, relation लिखेंगे इसका और N2 पताइए, N2 relation क्या होता है nitrogen gas के रिए बच्चो 1 mole is equal to कितना gram? equal to 28 gram और equal to कितने molecules? equal to, अब molecules क्यों? क्योंकि N2 बोला है, इसलिए molecules यही पर अगर होता sodium, सब N2 होता तो atoms होते, N2 तो molecule है ना, तो इसलिए molecule लिखेंगे तो molecules molecules, चीक है? equal to 22.4 liter curve at STP STP क्या है बोलो? बिल्कुल सही चलिए भई, तो moles निकालने है moles निकालने है, मास दिया हुआ है, तो relation को arrange करिए तो moles और मास की बात करा है, बागी सब बजाएगा out of focus हमारे लिए बागी सब भूल जाएगे, यहाँ देखिए तो 28 gram में 1 mole होता है थोड़ा सा left side कर लेते हैं इसको 28 gram में 1 mole है बेटा, किसका? N2 का तो unitary लगाईए, एक में कितना होगा 1 by 28 mole होगा, कितना gram दिया हुआ है, 56 gram दिया हुआ है बही हमें, तो कितना होगया 56 into 1 by 28 moles of N2, आज से क्या होगया 56 by 28 moles तो moles लो हमारे हाथ में आगे, चलो बहुत अची बात है, अब पुछा है volume क्या volume कर सकते हैं, तो भाई moles अपके हाथ में आगे, सब कुछ अपके हाथ में आ गया moles पलिगे ना, तो बस क्या 1 mole में इतना volume होता है इतना volume होता है कितने moles देवे हैं, कितने दिये, 50 by कितने, 56 by 28 तो ये था A part, B part कर लिजे B part क्या है बेटा कि एक mole में आपका 22.4 लीटर होता है, हम diet mole, हम diet mole से कर रहे हैं हमके उने mole सॉल्व कर लिए, तो mole से करना easy होता है, तो हमें 56 by 28 moles में कितने होंगे मैं चाहती हूँ, सब बच्चे से सॉल्व करें, सब का सही answer आना चाहिए बिल्कुल this is the volume, यह होगा volume, ठेक है, चलिए C part में आजाए, यह C part क्या है molecules निकाल लिए, करिए बच्चो तो आपको पता है, एक mole में कितने molecules होता है, एक mole में बटा है, N A molecules, N A का मतलब क्या, N A का मतलब क्या, N A का मतलब यह नंबर बड़ा असा नंबर है न, तो कितने moles है, इतने moles, कहां का, पहले ही कर लिया 16 हमने, तो 56 by 20 को moles है करना कि इतना easy हो गया, इवार mole हात में आ गया, फिर बस क्या, moles को रपुट करते जाओ, और बस निकालते जाओ, तो 50 to 28 में, मल्टिप्लाय कर देंगो, साइड भी, तो इतनी molecules, चाहो तो इसको और solve कर लो, यह न, depend on option, option में कैसकी इस फ़र्म में दिया हो, scoring आप सो और solve कर सकते हो, चलिए, अगर इतना कर लिए, आगले बारी है, atoms की, atom कैसा निका लेंगे, आप बोलोगे, एक molecule में दो atom है, हमारे पास अभी इतने molecule निकल के आई है, तो इतने molecule में कितने atoms होंगे, चलिए, करिए, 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 अभी हमने करा, अभी जस्किया है, बच्चे, देखो, एंटो से देखो, एक molecule में दो, इटास टो atomosity, दो atom है, एक molecule में आपके, इतने molecule हैं, तो solve किया है, टि-6 by 28, एने molecule अगर हमारे पास है, तो कितने होंगे atom, तो से multiply कर लो, और किया है, बस simple, काट लो इसको है न, 14 हो जायागा ये, तो ये और कट रहा है, ये कितना हो जायागा यहां से, 14, 4 से होगा ये है न, तो ये 4 Na हो जायागा न, 4 Na molecule, उपर भी कट रहा है, उपर यहां 2 Na हा रहा है, 2 Na molecules है, यहां भी 22, 22.4 हो रहा है, और ये 2 moles आ रहे हैं, ठीक हैं, तो ऐसे कर लिया, तो I hope आपको ये question हो गया, अगर जिस सब को ये question हो गया है, तो आगे question हो जिसको नहीं हो है, दुबारा से question करो, try, बिना इस question हो करें, आगे नहीं बढ़ना है, क्योंकि चीज़े step by step, step by step build up होती जाएगी, चलिए भाई, अगले question हो जिए, अगला question है, 50 liter of O2 में बताईए, कितने moles है, mass है, molecule है, चलिए मेरे साथ की रिलेशन पता है, रिलेशन दुबार लिख लेंगे हम, तो इस relation मारे mind में छप जाए, हमें लिखना है रिलेशन बार बार, हमें अपने automatically mind में relation आजाए, बिने लिख लेए फिर भी 1 mole equal to, कितना होता है बच्चो, 1 mole equal to, 32 gram, O2 है, O2 की बात करें तो molecule लिखेंगे, molecules is equal to 22.4 liter at STP, ठीक है, अब देखो क्या बात कर रहा है, यह बात कर रहा है, liter volume की बात कर रहा है, बात कर रहा है आपकी, moles की, volume की बात कर रहा है, moles की बात कर रहा है, तो सरफ moles और volume को focus करिए, बाकि सब को, आउट ओफोकस हटा दीजिए सब भूल जाएं रिलेशन लिखिए तो निकालना है हमें क्या निकालना है मोस तो मोस हमस्च आएंगे राइट साइड तो रिलेशन को लिखेंगे इस तरह से कि मोस राइट साइड मतलब 22.4 लिटर में एक मोल होता है तो बच्चों खुद सॉल निकालना है में बच्चों जाओओं जानी च्चों में आश्यकार फट्रेय का अभीक्स निकालना हमें Evan boss निकालना हमें इतने महीं सब्सक्राइं इतने ग्रांश्च और हमें देआ हुआ है 50 by 22.4 मोल कितने ग्राम होगे बच्चो 32 x 50 by 22.4 ग्राम कर लीजे क्या दिक्कत है आगे बढ़ी बढ़ी है सी क्या है molecule पूछा है तो एक मोल में एने molecules है यह ना रहे बच्चो तो इतने में कितना होगा तो यह हो जाएगा 50 3 by 22.4 मोल में हो जाएंगे आपके मुल्टिप्लाइ कर दीजिए इसको एने से ठेक है molecules आटम पुछा है तो molecule जितने आए डबल हो जाएंगे ना अटम क्योंकि एक एक oxygen क्यों क्यों कि इतने मोलेक्वल करते हैं तो क्या हो जाएंगे कुछ निए कोईशन चलिए करिए कैसे करेंगे इस question को कैसे गरेंगे question को तो बच्चो कोईशन है कारपने यंदिया हुआ थीन ग्राम यह निकाले ऑन यह जो लोगे ओ अधाल लोगे आटम यह जो निकाल लोगे इस तो बच्चों लिखेए qa 1 मोल में कितना हो गई इस का तो गईनोंन यह तो काबनेट का 12 plus 3 x 16 कितना हो गया है 12 फ्लस 48 बूले तो 60 ग्रम 60 ग्राम हो गया 이거 वालिउम पूच रहा है कि यह यह होता है Sir इस्तक्र czar यह ग्यात रिभ्ट में टहली इस लिचे लिच्करण टू टैस्पिंगी टूटी टूमजा में पूच रहा है कि पहला पाथ कितने आये संद्ध तो बेटा ग्रैम बोल रहा है और आयन पूछ रहा है तो बेटा 60 gram में लेशन लिखिये Na आयन जो पूछा हुआ है उसको लिखा है right side Na आयन तो 1 में कितना होगा? Na by 60 आयन तो प्यारे बज्शो 3 gram में कितना होगा? 3 gram में हो जाएगा na by 60 into 3 आयन मतलब क्या? Na by 20 आयन कट जाएगा न ये? चलिए अब पूछ रहा है कितने oxygen atom होंगे कितने oxygen atom तो भई पहले तो बता लो total कितने carbonate iron है वह बता करो कितने total ions कितने हैं तो यह total ions हो गए है नवाइ 20 तो तीन ग्राम के अंदर इतने ions है और एक ion में कितने oxygen atom है एक ion में तीन oxygen atom है न तो बेटा second part में 1 carbonate ion में 3 oxygen के atom है और हमारे पास कितने है कितने carbonate iron है इतनी तो na by 20 ion में कितने होंगे 3 into na by 20 oxygen atom है न तो क्या हो गया यह solve कर लेंगे हमारा answer आजाएगा अगला बोला total total charge होगा है न तो तो चार्ज निकालिये तो कैसे निकालेंगे total charge भचो कैसे निकालेंगे तो देखिए एक carbonate ion में 2 negative charge है वन carbonate ion में कितना है टू negative मतभर 2 electron charge है इन गेटिव की value जो होती है fix होती है 1.6 10 पावर माइनस 19 कुलम्ब यह होता है 1 electron का छार्जटो एंक कारगों ़ोस् को तो वादिशस Twin वी हाब भीस रश्य लिए एकले निट भेलेंगे टु 닳 थे झाए न गार अठालीके मट रिंगए नो ह chodzi 20 E charge ठेके न? तो कितना हो गया यह? Na by 10 E तो यह charge होगा हमारे 3 gram carbonate iron में तो हमने question कर लिए यह है एक और question है last question है इसको मैं चाहती हूँ आप खुश से try करें और try के बताइए answer in the comment box सही answer मैं पोस्ट कर दूँगी और देखते हैं कि इन बच्चों ने इसको सही answer निकाला है ठीक है तो हमारा next topic है percentage composition percentage composition का मतलब क्या है तो अगर हमारे पास example है calcium carbonate का तो question ऐसे होता है कि calcium carbonate में हर एक element के कितनी percentage है इस compound के अंदर है मतलब percentage क्या है calcium की percentage क्या है carbon की percentage क्या है oxygen की तो percentage निकालना है हमें बेटा calcium की कैसे find करेंगे calcium का mass divide by इन compound के अंदर compound है calcium carbonate बचते मास आप calcium carbonate find कर लेते है calcium 40 carbon 12 oxygen 3 into 16 that will be equal to 40 plus 12 plus 48 तो बेटा 100 आएगा और इसका तो मास आप याद ही कर लिजिए क्योंकि हम निकाल रहे है क्योंकि हम निकाल रहे है percentage हमें हमेशा multiply करते हैं 100 से कितना आ गया है 40% this is the percentage of calcium in calcium carbonate तो हम निकाल रहे है percentage by mass of हर एक क्योंकि क्योंकि क्या होगी तो बेटा काबन ही क्या होगी 12 काबन का मास कितना हो गया 12% oxygen की percentage क्या है तो oxygen की 3 atom है तो एक का होता है 16 तो 3 into 16 divide total mass of compound कितना है 100 into 100 तो ही कितना हो गया 48 upon 100 into 100 मतला बच्चो 48 this is how we find percentage composition तो हम निकालते है percentage composition of water of crystalline in blue vitriol percentage composition किसका water of crystalline water of crystalline water of crystalline in blue vitriol what is blue vitriol copper sulfate pentahydrate को बोलते है ठीक है water crystalline कितने 5 water crystalline इसका निकालना percentage कैसे निकालेंगे total mass के होग copper sulfate copper का होता है 64 तो करते है 64 plus sulfur का mass होता है 32 oxygen का mass कितना होगा 4 into 16 और प्लस water का mass 18 होता है यादी कर लीजे तो 5 into 18 तो 64 प्लस 32 प्लस कितना हो जाएगा 64 प्लस 5 into 18 solve कर ये इसका answer अप्रॉक्स आएगा तो water का mass 5 water के molecule है तो 5 into 18 upon 250 into 100 तो solve करेंगे इसको इसका answer अप्रॉक्स आएगा 36% this is how we find the answer ठीक है तो चलिए समझते है molar volume molar volume का मतलब क्या होता है कि 1 mole gas at STP या NTP में कितना volume occupy करती है तो पढ़ा था आपने अभी पढ़के आई है बताइए बेटा 1 mole gas कितना volume occupy करती है 22.4 liter yes or no STP या फिर NTP you all know what is STP STP मतलब क्या होता है temperature कितना होता है STP में 273 Kelvin that means 0 degree Celsius और pressure होता है आपका 1 bar ठीक है NTP का मतलब होता है normal temperature pressure इसमें temperature होता है same 273 और pressure जो होगा 180 है पर दोनों में जो gas होती है gas हमारी जो होती है it occupy कितना volume gas occupy 22.4 liter volume ठीक है बच्चो तो एक mole gas हमेशा इतना ही volume occupy करती है STP and NTP if you change temperature or pressure तो और बात है volume will keep on changing पर एक mole का add this temperature or pressure fix है volume ठीक है temperature pressure अगर fix करो तो mole अगर fix है तो volume fix ही होता है कितना होता इतना होता इसे कहते है molar volume एक mole की volume आगे बढ़ते है next topic is empirical formula empirical formula और molecule formula और molecule formula सभी जानते है क्या होता है empirical formula क्या होता है बच्चों तो अगर मैं बोलूँ आप से कि molecule formula बताओ कितना होता है hydrogen peroxide का तो बोलो कि ma'am H2O2 होता है glucose क्या होता है बोलो कि हम C6 H12O6 होता है बताओ यह hydrazine hydrazine का नहीं बता होगा चलो कोही बात नहीं मैं बता होती हो N2H4 होता है तो बेटा इसका empirical formula क्या होता है तो कुछ नहीं empirical formula में आपका simplest ratio होता है ratio मतले ऐसा 2 2 और 2 है common factor है 2 है ratio कितना आ गया 1 is to 1 का आ गया formula क्या बन गया HO 2 to common होगे तो 1 to 1 1 to 1 का ratio बना वैसी glucose मतले glucose में common क्या है glucose में common आ रहा है 6 common भाहर शेटर भाहर निकाली बचा क्या C1 हुआ H कितना हुआ H2 हुआ जरुआत नहीं है आपको सिफ्रा सी लिकिए C का मतलब यह 1 की carbon है और O भी कितना 1 तो क्या बना CH2 CH2 मतलब 1 is to 2 is to 1 का ratio है तो ratio इतना है exactly कितने atoms है वो नहीं बता वो बताता है molecule formula molecule formula है बता रहा है कि कितने actual atom है उस molecule के इंदर carbon के 6 है hydrogen के 12 और oxygen के 6 है A glucose के molecule में पर empirical formula बता रहा है कि क्या ratio है उन atoms का किस ratio मिक्स से हो atom तो ratio क्या है 1 is to 2 is to 1 तो है हाइडराजीन का क्या ratio बनेगा 1 is to 2 ratio बनेगा NH2 बनेगा formula तो यह है empirical formula empirical formula हमें बिल्कुल ही बताता है कि उस molecule कितने atoms है वो बताता है यह हमें बताता है actual number of atom कितने actually कितने atoms उसके अंदफर empirical formula वो है वो हमें बता रहा है कि क्या simple as whole number ratio है on atoms का ठीक है अब move करते है और देखते है question कैसे आते है इसमें question जो इसमें आते है वो percentage composition की तरह से आते है उसके form में आते है और इसके question तीन द्राइक question में generally आपको उचे जाते है तीन टाइप लो question मनते है इसमें let's discuss each type one by one first पढ़ते है पहला question किस form में आएगा तो वो आपको percentage composition दिया होता है और बोलता है निकालिए empirical formula कैसे find करेंगे तो बस एक table याद रखिए ओर based answer हाथ में वो table कैसा है पहला लिखेंगे element का नाम पहले हम percentage क्या है पेले हम लिखेंगे क्या atomic mass होता है फिर लिखेंगे रखिए की devil क्यों कोsubz को क्योंस क्योंस की DP करेंगे OLD कोंते हैं इन दोनों को आपस में सर्फिर लास में निकालेंगे हम कितना simplest ratio है simplest ratio ठीक है चलिए करते हैं solve आईए मेरे साथ solve करिए carbon, hydrogen and chlorine carbon 10.06 hydrogen 0.84 chlorine 89.1 तो यह हो गया 12, 1 और 35.5 है ना यह पता हिए mass आपको, moles कितने आएंगे रिवाइट करना है, percentage और atomic mass से तो 10.06 10.06 divide by 12 ठीक है बेटा, 0.84 divide by 12 यह यह 9.1 divide by okay तो यह 1 करना है, hydrogen था यह 1 कर दीजी, 35.5 यह divide हम मास से करना है, तो हमें मास से ना आपके यह अपरोग 0.84 आपकर करना divide उतना ही आएगा, यह भी 0.84 तो आएगा देखी रहे हैं और यह एपरोग्स करिए divide तो यह धाई कुछ आएगा 2.5 तक आएगा, अब यह कैसे निकालते हैं, simplest यह कैसे find करते हैं, तो इन तीनों में जो सबसे smallest होगा, उसको divide कर दीजें, इन तीनों से सबसे जो smallest सबसे निकालते हैं, जो इन तीनों हपसे smallest होता है, जेके, 0.84 बच्चो, 0.84 divide by 0.84 और 2.5 divide by 0.84, यह तो 1 हो जाएगा, same value है बिटा यह 1 हो जाएगा, यह अपरोग्स 3 आएगा, तो कारवन के 1 आटम, H के, A के और क्लोरीन के 3 आटम, तो क्या बन गया, तो इसका empirical formula बन गया, बच्चो, C at Cl3, अच्छा, एक और चीज सुन लो, कभी-कभी नहीं जो आता है ratio, यह whole number नहीं आता, हमें whole number चाहिए होता है सबस्क्रावर ऐसा होता है, कि होता है, 2.5 तो क्या आप ऐसे लिखते हैं, कि C, H, और Cl2.5 अलाव नहीं होता है, तो धाय को यह, धाय अटम मतलब क्या होता है, आधा अधा अटम काटे रख दिया आपके, तो हमें हमेशा इसको करना पड़ता है, whole number में तो multiply करना पड़ेगा तो multiply 2 से करो, कि देखो, यह तो 5 बन जायागा, और बाकी होल नमबर थे ही वैले से, तो multiply by any smalls number, जो से whole number बन जाया, तो 2, 2, 5, तो जो ratio हम पुट करेंगे, वो यह वाला पुट करेंगे, क्योंकि धाय हम नहीं रख सकते, तो we'll come back to whole number, जो कि सबसे smallest whole number जो बन सकता, भो बनाएंगे, ठीज, multiply किया 2 से, दूसरों multiply करें, इस सो करें, दूसरों multiply सारे होंगे, और फिर 2, 2, 5, तो फॉर्म ताब, फॉर्मला बनता, C2, H2, CL5, यह तब हो था, जब यहां answer point में आता, यहां तो खेर point में नहीं था, 3 आया था, सिंपल लगती रहा, होल नमबर ही था, तो कोई दिक्कत नहीं आई, जब नहीं होता होल नमबर, तब हम ऐसा करते हैं, लिख लीजे फिर से, 1, 1, 3, ठीक है, आगे बढ़ते बच्चों, तो अगला question जो है, वो इस topic से आता है, relation between empirical formula and molecular formula, यह क्या होता है, तो मेरा question है आप से, अगर मैं आप से पूछूँ, कि बचो बताओ, अगर मेरे पास molecular formula, यह है, तो बताओ, empirical formula क्या होगा, तुर्म बगा दोगे, अभी क्या था, आपने बूलोगे, empirical formula common ratio 6 निकालो भार, मैं यह CH2O हो जाएगा, चलो, बहुत अच्छी बात है, अगर मैं बोलो, मेटा, molecular formula जो है आपका, वो C2H2, और CL4 है, मालनीजे, तो बोलो, बताओ, क्या होगा, इसका, क्या होगा, इसका empirical formula, तो आप बोल दो, कि मैं, इसका CHCl2, जाएगा, क्योंकि molecular से, empirical find करना, बहुत ही असान है, दाय हाथ का खेले हमारे, बाय हाथ का खेल, जो भी होता है, लेकिन, अगर मैं आप से, वही पूछ लूँ, गेम को reverse करतू, कि empirical से, बताएए, molecular, मैं बोल दो, आपको CH2 empirical formula है, molecular formula क्या होगा, यह पूछ दूँ, तब अच्छा होगा, बोलो, कैसे होगा, है ना, अब कॉमन फैक्टर, क्या करें, अब तो, सिंप्लेस मही आगे, अब कैसे बनाए, मैं के बता, कितने अटम इसके लिए, पर मैं आपको बोल दूँ, जो यह इन फैक्टर था, अब रिवर्स करना, तो मॉल्टिप्लाइ कर लो, तो क्या 6, मॉल्टिप्लाइ कर लो, तो C6, C6, H12, O6 हो गया, मैं बोलू, बेटा, एंपेरिकल फॉर्मॉला मान लीजे, दे रखा है, CH2 हो, और बोल दू, N के वैल्यू यहाँ पर, 2 है, बताओ क्या होगा, मॉल्टिप्लाइ फॉर्मॉला, तो आप बोल देख, अच्छा, कॉमन फैक्टर 2 है, तो क्या गरना है, C2, H4, और O2, बन गया मैं, क्या था इसमें, तो आपने, इसली कर लिया, जब आपको पता चला, कि N जो है, जो कॉमन फैक्टर है, वो क्या है, आप इसली फाइंड कर लोगे, इंपरिकल से, मॉली क्या फॉर्मॉला, जो कि मुश्किल था पहले हैं, लेकिन फॉर्मॉशन यह है, अगर N दिया ही नहीं जाए, हमारे गिवन ग्वेशन में, अगर N की वैलुवियां दिजा, कैसे करोगे, फिर बिन अनके कर लोगे, तो बिन अनके कैसे करोगे, अने कर पाऊँगे, तो इसी लिए ही तो रिलेशन बताऊंगी, मैं भी आपको, कैसे करेंगे, चलो सीखते हैं, तो N फाइंड करने के लिए, जो formula हैंалась खरेंगे, वो होता है, molecular mass, थिवाइड बाइंड बाइं, बच्चो क्या, इपरिकल फॉर्मुला मास, हम सब को निकालना आता है, empirical formula, उसी का ही mass को बोलते हैं, empirical formula masks, तो empirical, फॉर्मुला, math, ठेके बच्चों, तो कैसे आएगा, question कैसे करेंगे चलिए समझते question के थू तो यह question है इसमें क्या है इसमें आपको दिया हुआ है यह empirical formula और दिया हुआ है molecular mass पूछा हुआ है molecular formula कैसे करेंगे बच्चो तो पहले n निकाल लेंगे n क्या होता है molecular mass divided by empirical formula mass molecular mass तो आपको already given है कितना है बच्चो 166 empirical formula mass निकालते हैं अभी तो C4H3O2 empirical formula से निकालेंगे mass तो 4 into 12 plus 3 plus 2 into 16 कितना हो गया यह 48 plus 3 into 3 plus 32 तो बेटा यह prox 83 आ जाएगा तो put कर लीजे molecular mass 166 है empirical formula mass हमारा 83 है यह हमारा empirical formula mass ठीक है कितना आया 2 तो n जो है common factor जो है वो 2 है तो n आपके हाथ में है बच्चो molecular empirical formula आपके हाथ में है तो निकाल दीजे ना molecular formula multiply कर दीजे common factor जो था हाथ में आ गया तो क्या होगा multiply कर यह C8H कितना 6 और O4 possible देखो बैट चलिए इसको एक step और difficult करते हैं कैसे करेंगे इस बार मैं आपको empirical formula ही दोंगे क्या दोंगे परसंटेज composition question देखिए परसंटेज composition आपको यह गिवन है आपको molecular mass given है निकालना molecular formula क्या करेंगे इससे हम पहले निकाल लेंगे हम empirical formula यह हाथ में आ गया तो empirical formula mass भी तो आ जाएगा ना तो बहुत इसे निकालना यह भी अगर हाथ में आ गया empirical formula mass भी अगर हाथ में आ गया तो N भी तो निकाल लेंगे molecular mass और यह यूज करके एक बार N आ गया multiply करिए empirical formula से फिर आप क्या दिक करते है आ गया molecular formula चलो मेरे साथ साथ करो video pause कर लो अपना solve करो और फिर प्ले करो देखो क्या आपका अधा सही है कि गलत है तो element है हमारे यहां पर carbon और hydrogen carbon hydrogen पेटा percentage जो है वो है 80 और 20 atomic mass बच्चे जो है हमारा 12 और 1 निकालिए moles, moles divide कर लेंगे 80 by 12, 20 by 1 यह around आएगा 6.6 यह आएगा 20 निकालेंगे हम simplest ratio simplest ratio find करेंगे तो यह हो जाएगा कैसे निकालते हैं सबसे smallest number divide कर लेंगे उससे smallest कुण साई this is the smallest number तो 6.6 divided by 6.6 and 20 divided by 6.6 बच्चो यह तो बन आएगा यह कितना है और रॉक्स 3 के को आएगा तो carbon का एक atom है और hydrogen के तीन atom है तो क्या बन गया empirical formula यह बन गया CH3 बेटा आगा एंपरिकल फॉर्मला के पास आ गया है तो फाइंड कर लीजिए ने एंपरिकल फॉर्मला मास बच्चो क्या होगा 12 प्लस 3 इंटू 1 बच्चो कितना हो गया यह 15 आ गया एंपरिकल फॉर्मला मास हात में है एंड नहीं फाइंड कर सकते हां एंड कितना हो जाएगा ओलिकल इवाइड बाइंपरिकल फॉर्मला मास कितना हो जाएगा यह 30 बाइ 15 मतलब 2 तो कॉमन फैक्टर 2 था तो बताइए वेटा ओलिकल फॉर्मला क्या होगा मल्टिपलाइ 2 कर लीजिए क्या हो जाएगा इसको फोड़ा यहां लिखते है तो मॉलिक्लर फॉर्मला क्या हो जाएगा CH3 को multiply करिए 2 से तो कितना हो गया C2 H6 कौन है यह यह है इथेन भाईया इथेन भाईया ठेक है चल यह है type 2 question जो आपको molecular formula निकालना होता है molecular mass देखकर type 3 question जो है वो आता है vapor density से vapor density क्या है बेटा vapor density याद रखियेगा molecular mass है ना divide by क्या? Divide by 2 अगर molecular mass 40 है vapor density 20 आएगी अगर molecular mass 60 है vapor density 30 अगर molecular mass 80 आदा करिए 40 वर क्या तो question कैसे आएगा question में अब इस बार आपको यहाँ देखें, molecular mass ही नहीं देगा क्या? percentage दिया है percentage दे दिया है आपको इस percentage से क्या? percentage दिया है carbon का इस percentage से बेटा आपको empirical formula आजाएगा empirical formula आगया तो बच्चों empirical formula mass भी आजाएगा नहीं आएगा? आजाएगा empirical formula mass आगया अब n fine करना n क्या होता है? molecular mass divide by empirical formula mass यह तो निकला होगा है लिगे molecular mass कहां से fine कर दिया होगा है molecular mass यह क्या दे दिया? देपट आसे दे दिया? काँ है molecular mass भाई नहीं? तो उपर जो formula पड़ा था apply नहीं कर सकते हो vapor density होता है molecular mass divide by 2 मतलब 88 equal to molecular mass divide by 2 कितना हो गया बच्चों molecular mass? 2 into 88 आ गया ना पुट करो molecular mass यहाँ पर n आ गया, n आ गया तो empirical formula यह आ है आपके पास नहीं आजाएगा molecular formula कर लोगे बस एक चित दियान रखना क्या दहान रखना? कार्बन परसंटेज 54.54 है परसंट हाइडोजन का परसंटेज 9.09 परसंट है बेटा ठीक है? और जो यह मिला के करोगे तो 100 तो नहीं बढ़ना परसंटेज समझे हैं 100 से होता है ना तो बाकी चीज क्या है? कुछ नहीं सकता है तो यह और गयानिक कंपाउंड में अगर आपको कुछ और नहीं दिख रहा है और लग रहा है कि वह एक और परसंटेज पुरा नहीं बढ़ रहा है तो ऑक्सिजन ही होगा ऐसे तो ऑक्सिजन कितना होगा? टोटल में से माइनस कर दिए और अंसर कर भीजे पोस्ट कॉमेंट बॉक्स पे और फिर मैं देखूंगी और मैं पोस्ट करूंगे अपना इसका सही होगा देखते कितनों का सही है ठीक है? चल यह तो हमने कंप्लीट कर दिया अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक है प्यारे बच्चो मोल कॉंसेप्ट इन सॉलिषन का मतलब तो सॉलिषन मतलब होता है होमोजेनियस मिक्षर जैसे कि शुगर प्लस वाटर, सॉल्ट प्लस वाटर है ना मिलाओगे पूरी तरह मिल जाएगा यह तो है सॉलिषन होते हैं solution के अंदर दो चीज़ होते है, solute और solvent को मिला के बिलता है, solution, solute जो मिला रहा है, solvent जिसमें मिला रहा है, पानी, ठीक है, तो solute और solvent, solute जाएगा solvent के अंदर, ये तो हो गया solution, अब solution के अगर हमें concentration मालुम करनी है, concentration पता करनी है, तो कैसे मालुम करेंगे, कैसे मालुम करेंगे, कितना amount है इसमें, concentration क्या है इसकी solution की, उसे पता करने के 6 method है, 6 terminology है, 6 terminology, क्या terminology है, तो पहला जो term यूज करते है, to find the concentration, to know concentration, वो करते हैं, हम percentage, percentage तीन तरह के होंगे, mass by mass, mass by volume पढ़ेंगे, तो तीसरा होगा, volume by volume, 3 percentage study करेंगे, दूसरा हम पढ़ेंगे, इसमें क्या, molarity, third पढ़ेंगे हम, molality, दोनों भाई-भाई है, ये capital M से represent करते हैं, इस small represent करते हैं, दोनों सीम से बलबते हैं, fourth हम पढ़ेंगे, mole fraction, mole fraction, पेटा fifth हम पढ़ेंगे, normality, देखो भाई, क्या, सीम से नाम है, molarity, normality, molality, और sixth हम पढ़ेंगे, PPM, PPM क्या होता है, PPM बोले तो parts per million, parts per million, तो ये 6 तम हम हैं पढ़नी है, to find a concentration, चलिए, start करते हैं, पहली terminology, वो है हमारा, क्या, percentage, तो concentration मालूम करने के लिए, जो पहला term है, वो है हमारा, mass by mass percentage, mass by mass percentage, ये क्या होता है, ये होता है, देखो, mass by mass, मतलब, mass, divide by mass, किसका mass, याद रखिए, याद रखिए, numerator में हमेशा आब, solute का mass put करेंगे, और denominator में हमेशा solution का put करना है, याद रखिएगा, बस इस percentage में, mass by mass percentage में, चाहे mass by mass, कोई percentage आप पूँ बढ़े, कोई percentage हो, उसमें आप numerator में, solute, denominator में solution रखना है, और percentage मतलब है, तो into 100 में बढ़ना पड़ेगा, याद रखिए mass by mass percentage का, बहुत सिंपल, तो बताइए फिर अगर इसे तरह से mass by volume का percentage का formula क्या होगा, बताइए, बताइए, क्या होगा, तो यह होगा mass of solute, यकि mass by volume नीचे आएगा, volume, इसका volume नीचे हमेशा solution होता है, तो solution into 100, बताइए बेटा, volume by volume का, क्या percentage का formula होगा, volume by volume का, तो बताइए, बिल्कुल सही बताया, volume of solute divided by volume of solution into 100, तीनों बता कर लिए, formula समझ में आगे हैं, अब इसे apply करते हैं, तो माल लीजिए, question अगर यह आता है आपको, यहाँ देखिए, sugar, 5 gram sugar तो नहीं, कुछ substance है, substance x जो है, वो 5 gram है, 5 gram, जो की जा रहा है किसके अंदर, वो water के अंदर, जो water है, 18 gram, यह x क्या है, यह x तो हमारा solute है न, और यह h2o water क्या है, यह हमारा solvent है, तो बताईए, solute का mass, कितना है, 5 gram, solution का mass, solution का mass कितना है, 5 प्लस 18, यहोगि denominator में हमिशा solution होता है, solvent नहीं होता, 23 तो बताईए, बेटा, mass by mass, यह लिए बढ़े बोलते हैं, mass by mass percentage कितना हैगा, solute का mass, divide by solution का mass into 100, तो यह निकालिए, यह जो answer है, यह percentage में करतीजे, बहुत simple, अगला question देखते हैं, अगला question बोल रहा है, निकालना है, find करना है, mass by wall, किसका, NaOH है, 40 gram, जिसमें जा रहा है, 60 gram water में dissolve करे, density दे रहे हैं, 1.25 gram per ml, कैसे गरेंगे, बेटा, यहां देखिए, formula क्या होता है, mass of solute, बोलिए आगे, बोलते रहिए, क्या, volume of solution, है न बच्चो, solute का, बताईए, solute का mass कितना है, 40 gram, 40 gram, put करिए, solution कौन है, पानी, और एनेवेस्च मिला के बनेगा, solution, solution कितना होगा, 40 plus, क्या, 60, यह हो जाएगा, 100, पर यह gram है, बेटा, यह gram है, mass है, volume नहीं है, volume कैसे आएगा, तो सुनो, solution का mass आया, यह जो दिया हुआ, यह क्या है, यह density है, solution की, density है, mass है, volume नहीं आचाएगा, क्या, density क्या होती, density होती है, mass by volume, तो 1.25, divide by, क्या हो जाएगा, 100 upon में, volume, कितना हो जाएगा, volume, 100 upon 1.25, यह पर आप्राउस, 80 ml आजाएगा, ml में तिनी density, ml में आएगा, तो ml में आगया, अब volume आपके हाथ में, solution का, mass, solute का हाथ में, तो answer क्या हो जाएगा, तो W by B percentage हो जाएगा, solute का mass, 40 divided by 80, into 100, beta यह हो जाएगा, 50%, ठीक है, आगया, बहुत असान है, अगला move करते हैं, next है हमारा mole fraction, चलो पढ़ते हैं, फिर mole fraction, तो बच्चो, mole fraction, जो होता है, यह क्या होता है, माल लिजे, container के अंदर, मैंने दो चीजे, mix कर रखे, माल लिजे, इकोई gas, mix कर रखे, A gas और B gas, और माल लिजे, A के moles, कुछ है, NA, और B के moles है, moles of B gas, कुछ हो है, तो mole fraction मतलब, moles को fraction में रखेंगे, मतलब, अगर मुझे, mole fraction of A निकालना, X is the symbol of mole fraction, अगर mole fraction में निकालना, कैसे निकालनेंगे, A के moles, divide में क्या, fraction क्या होता है, उसका value, divide, total value, total मतलब क्या, A और भी, दोनों के moles होंगे, तो moles of A, plus moles of B, अगर वैसे मुझे, mole fraction of B ने बताना, क्या करेंगे, B के moles, और divide में, total moles मतलब, moles of A, plus moles of B, तो जिसके भी, आप mole fraction निकालना रहे है, उसका mole divided में, total जितने भी, components हैं के अंदर, माल लीजे, किसे के अंदर का, 3 component है, A, B, और C, यह तीनों के तीनों है, तो moles of A, plus moles of B, plus moles of C, क्या करेंगे, तो आपके, moles of A हो जाएंगे, mole fraction of A हो जाएगा, moles of A, upon moles of A, plus moles of B, plus moles of C, same वैसे, mole fraction of B, moles of B, divide by total moles, and mole fraction of C, moles of C, divide by total moles, तो यह simply हो गया, mole fraction, एक question से समझते हो जड़ा है इसको, तो माल लीजिए, यह question देख लीजिए, यह solution के अंदर कौन है, glucose है, किसके अंदर, glucose जाला है, पानी के अंदर, water के अंदर, तो glucose का mass दे रखा है, moles नहीं दिया है, और water का भी, mass दे रखा है, मोल से दिया है, तो diet formula अपला है, जाड़ो, moles निगानने हो फार्मला होता है, given mass by molar mass, given mass by molar, molar mass मतलब, gram molecular mass, मतलब एक mole का mass, एक mole का mass, gram molecular mass, ठीक है, तो glucose का mass, रिकार्लिंग glucose के moles, कितने होंगे, glucose का mass, ठीक है, given mass, glucose का molar mass, कितना होता है, C6, H12, O6 का, find करिए molar mass, अभी पता कर लोगे, आप 180 होता है, यह तो बच्चों को याद रहता है, इसे आप याद कर लीजे, glucose का, 180 होता है, दो moles आएंगे, water का, water का mass, divided by total, water का given mass, total molar mass, molar mass कितना होता है, water का 80 होता है, करोगे, तो 48 आएगा, moles इसमें, तो moles आगे, find करिए molar fraction, तो molar fraction of glucose, बच्चे हो जाएगा, glucose क्या होगा, moles of glucose, upon moles of glucose, plus moles of water, glucose के moles 2 है, divide by 2, plus 48 करेंगे, ना मिटा, 2 by 50 हो जाएगा यह, और बताइए, mole fraction, अगर मुझे निकालना, water का, water का बताऊ, कितना हो, mole fraction water का, अगर निकालने को आ गया, तो 48 इडिवाइड by, 2 plus 48, मतलब, 48 इडिवाइड by 50, क्या था, कुछ नहीं था, तो ऐसे find करते है, mole fraction, अब एक बात और सुनिए, mole fraction की जो value होती है, कभी भी 1 से जादा नहीं होती, fraction का मतलब, maximum value fraction में आती हो, 1 आती हो, 1 मतलब 100% हो, कभी भी वोड fraction, वभी भी कोई fraction, 1 से जादा होई नहीं सकता, 1 जादा मतलब हो गया, कि हो, मतलब वो 1 से भी जादा, वनलब 100% से भी जादा है, तो एक note लिख लीजए यहाँ पर, कभी भी मोल की, 1 के मोल डिवाइट, टोटल मोल जादा ही होंगे ना, तो मोल fraction हमेशा, वन से कम ही आएगा, यह 1 आसकता है, मैक्स टू मैक्स, अगर उन प्योर चीज होगी, कभी वन से जादा नहीं आएगा, मोल fraction, मोल fraction, कि नेवर बेटर देन 1, मोल fraction, कैन, नेवर बी, ग्रेटर देन 1, वन से कभी भी बड़ा नहीं हो सकता, ग्रेटर देन 1, वन, दूसरा रूट याद रखिए, देखो, मोल fraction कैसे find कर रहो, मोल दिवाइडर मोल कर रहो, उपर यह मोल है, नीचे यह मोल है, तो ओवर बताओ, यूनिट क्या बनेगी, मोल fraction की, मोल से मोल कट जाएगा, यूनिट बनेगी, नहीं, तो दूसरा नोट जो है, वो यह है, मोल fraction is unit less quantity, मोल fraction is unit less, कोई unit नहीं हो थी पेटा ऐसे, कोई unit नहीं होती, is unit less, कोई unit नहीं होती, यह दो नोट याद रखिएगा हमेशा, कभी वन से जादा नहीं, अगर तो भी आपका, मोल fraction 1 से जादा आता, इसका मादब आपने गलत करा है उसको, ठीक है, दुबारा करना पड़ेगा, आपको solve, यह question समझ में आ गया, तो यह question आप खुद करेंगे, थोड़ा समझा रही हूं, 30% by mass बोला, इसका मतलब होता है, 30% mass by mass percent दे दिया है, इसको होड़ा open करते है, 30% mass by mass का मतलब होता है, 30 gram of solute, in 100 gram of solution, बेटा यहाँ पर solute कौन है, solute है आपका कौन, benzene, दिया तो है, benzene, तो solute जो है वो आपका benzene है, और जो solution है वो है आपका CCL4, solvent है यह, यह CCL4 है, solvent है, तो 30 gram benzene है, 100 gram solution के अंदर, ठीक है, निकालना है mole fraction, तो बेटा, benzene का mass तो 30 gram है, क्योंकि 30% है, CCL4 का mass क्या होगा, तो solution अगर 100 है, और benzene अगर 30 है, तो CCL4 कितना होगा, 70 होगा न, तो CCL4 का जो mass होगा, वो होगा आपका 70 gram, ठीक है बच्चो, अब benzene के जो यह mass है, benzene का moles क्या होंगे, 30 divided by benzene का molar mass, molar mass क्या होता है, formula होता है, CCL4 के, ऐसे बेंजन का, तो 12 into 6, plus 6 into, plus 6, कर जीज़े, 72 plus 6, मतलब 78, और, moles क्या होंगे, CCL4 के, fine करिए, यह आप खुद से fine करिए, और, निकाल कर, आप पताईए, mole fraction क्या होगा, benzene का, जो जो मैं question बोलते जाओ, उसके answer, नीचे pose करते जाओ, देखिने कितने बच्चों के answer सही है, यह question खुद से करना, next topic है, बेटा, molarity, molarity क्या होता है, यह होता है, कि अगर इने पास, एक लीटर solution है, एक लीटर solution है, इसके अंदर, कितने moles है, solute के, that is called molarity, मतलब, एक लीटर solution के अंदर, solute के जो moles है, वही molarity होता है, इसे बोलते है, इसे बोलते हैं, it is, number of moles, present in, इसमें, 1 liter of solution, ठेक है, molarity का formula में यह होता है, molarity का formula होता है, solute के moles, number of solute, divide में क्या है, divide में, volume of solution, volume of solution, वह भी liter में, never in ml, liter में हमेशा, अगर मान लीजे, आपका solution का जो volume है, वह 1 हो जाए, तो molarity किसके हो जाएगा, molarity will be equal to number of moles of solute, इसे में number of moles ने लिखा है, लिख लेते है, number of moles of solute, तो बैटा, अगर volume यहाँ पर 1 हो जाए, तो यह part हट जाएगा, तो molarity हो जाएगी, equal to moles of solute के, तो वही तो बोल रहा है, molarity क्या है, number of moles of solute, किसके अंदर है, 1 liter of solution के अंदर है, question कैसे आते है, question दे पहले, उनिट्स जान लीजिए, फिर question ले भी आ जाएगे, ठीक है, चलिए, तो question, उनिट्स जानते है, कि mole per liter, mole per liter हो गई, इसे कभी-कभी molar भी बोला जाता है, molar, molar लिखा जाएगे, समझ जाना, molarity है, या कभी-कभी capital M, लिख के छोड़ देगा, कि बोलेगा, 2 capital M, 2 M, तो 2 molar ही होता है, तो बात हुए, ये तो बात हुए, units की, अब इसमें से, question कैसे आते हैं, तो question थोड़ा देख लेते हैं, ये question है, बोल रहा है, NaOH को dissolve किया है, 1 liter solution, per liter में बना 1 liter solution, ने molarity find करने को बोल रहा है, NaOH dissolve हुआ है, NaOH क्या mass कितना है, 4 gram है बेटा, क्या moles आजाएगे इसके, moles क्या होंगे, moles होंगे, 4 by molar mass है, number of moles कितना होता है, given mass by, number of moles given mass by, molar mass होता है, मलोग gram molecular mass, 4 by, कितना होता है ने वेच का, 40, find कर ये 40 होता है, तो हो जाएगा, ये 1 by 10, ये आगे moles, molarity होती है, number of moles of solute, divide by, बोलो, formula, बोलो, बिया दोगा, बोलो कि, volume of solution, वो भी लीटर में, तो 1 by 10, और volume तो 1 ही है, लीटर में, तो molarity क्या हो गई, molarity हो गई, 1 by 10 बोले तो, 0.1 molar, ये आगे इसका answer, ठीके, चलो, अब एक question और देखिए, और इस question बताएए, क्या answer है, इस question को सब solve करेंगे, ये number of moles, 1 gram एने वेच है, तो फिर, moles भी लीटर में तो 1 by 40, थेके ना, volume 200 ml है, तो convert करेंगे, लीटर में, तो हो जागा 250 अपॉन, थाउजंड, लीटर में रवाट करना पड़ेगा, volume has to be, लीटर, solution की, तो moles आगे 1 by 40, volume आगे, solution का लीटर में, 250 by 1000, रखते है, formula में, molyardy के, number of moles by volume है, इस solute का होता है, ये solution का होता है, तो 1 by 40, डिवाइड बाइड बाइज जाएगा ये, 250,000 हैगा, उपर नीचे उसके नीचे है, into 1000, तो ये काटो, कितना अंसर आएगा, अंसर आपका आएगा, 25 से 100 किसमें गया, 4 में गया, ये होजाएगा 1 by 10, तो 1 by 10 इस आंसर, ठीक है, इसका ये आंसर सेम आया, गुड, नहीं आया, दुबाला से करो, इस question के सौन, तो ये तो molyardy का सीख लिया, अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, ये question है, इसे आप खुद से करने कोशिश करिए, देखो, molyardy दीवी है, volume दिया हुआ है, molyardy दीवी है, volume दिया हुआ है, moles पोच लिया है, क्या moles फाइंड नहीं कर पाऊँगा, बस याद रखिए, volume लीटर में होना चाहिए, ठेक है, moles आप फाइंड कर लोगे, एक बार moles हाथ में आगे, तो mass निकाल लगते है, mass, moles से mass निकालना आता है, number of moles का फॉर्म्मला, given mass by, चाहो तो यह उसकरो, you can also use a signatory method, but moles आप मास कर लोगे, निकालना है, तो यह formula यह उसकर अगरो, असान पढ़ता है, number of moles आप जो आए पुट करिए, molar mass तो SL का पता ही होता है, mass भी आचाहिए, करिए, solve करिए इस question को, answer post करते रहना, ताकि समझ जाओं मैं कि आप भी इसे solve कर रहे हैं, चली आगे बढ़ते हैं, यह question है, है, यह वाला question, molecule दे रखे, H2SO4 के, इस molecule से पहले, moles find करिए, moles, moles find करिए, तो पता है भाई हमें, क्या H2SO4 में, N.A. molecules में कितने होते हैं, N.A. molecules में एक mole होते है, N.A. मतलब 6.02 to 20 power 23 molecules में, एक mole है, तो एक molecule में कितने होंगे बेटा, एक molecule में हो जाएंगे, 1 by 6.02 to 20 power 23 moles, हमें दे रखे हैं, इतने molecule, तो इतने molecule के moles निकालिए, एक बार आपके हाथ में, multiply हो जाएंगे न, एक बार आपके हाथ में, moles आगे, देखो मैं कैसे divide करूँगी, मैं divide exactly करने वाली, इतने में देखो आपके, जब भी एक value divided में जाएंगे, आपके रखे हो, आपके राउंड़ करो, जल्दी आता है, 2 इसको मैं राउंड़ ओके, 6 मालने वाली हो, एसको पड़ता है, 6 माल लो, 2 by 6, into, 24 है, 23 है, उपर जाएगा, यह पावर 24-23 हो जाएगा पढ़ा होगा यह रूल आपने पावर कैसे करते हैं तो 1 by 3 into 10 तो यह हो गया 10 by 3 तो बेटा यह आ गया मोल्स मोल्स हाथ में आ गये हैं मोल्स हैं आपके हाथ में करना पड़ेगा इसके बाद यह क्वेशन करने से पहले थोड़ा सा एक कॉंसेप्ट सीख लेते हैं क्या समझते पैटा तो बिफोर मुविंग तो नेस्ट क्वेशन एक चिस समझ लीजिए कहीं पर अगर लिखा जाए कि टू वेट बाइवेट मतलब मास परसंटेज है अगर मतलब होता है 2 gram of क्या solute formula था ना solute divide by solution था तो solute किसमे इन 100 gram of solution इसका मतलब यह होता है कि 2 gram solute है 100 gram solution और कोई आप से बोले कि अगर 5 है weight by volume mass by volume है percentage तो मतलब क्या होँआ 5 gram of solute 5 gram of solute किसमे इन 100 ml परसंटेज दे 100 आए गई ml की होंकि by volume percentage यह ओपर करना ना चाहिए इसके लावा कहीं पर अगर लिखा जाए आपको कि 2 molar solution है 2 molar 2 molar solution है 2 molar mole per liter है या पर 2 क्या बढ़ा हम निवते हैं बात एक ही है इसको भी open करना चाहिए आपको इसका मतलब होता है 2 moles of solute किसमें बोलो in 1 liter of solution as per definition open कर रही हो मोई तो कहता है कितना solute गया 1 liter solution में मतलब 2 moles solute के लिटर solution में अगर आप हमलें अप्लाय करके देखे तो moles upon volume में molar 2 ही तो इसका open करना चाहिए को statement अगर आपको बोले 10 molar solution है तो इसे बताई कैसे open करेंगे तो 10 moles of solute in 1 liter of solution ठीक है तो अब चलिए move move करते next question के तरह और समझते है question कैसे करा जाए तो देखो यहां दे रखा है mass percentage कैसे करेंगे उसका मतलब है 20 mass 20 gram of solute कौन है एने वेच किसमें in solution होता है न परसेंट मतलब कि 100 तो in 100 gram of solution ठीक है बटा अब हमें निकालना है हमें find करना है modality मुलाइटी का formula किया होता है मुलाइटी का formula होता है moles of solute upon volume of solution solute के moles तो निकालनेंगे 20 mass दिया हुआ है बेटा moles निकाल पाएंगे 20 by 40 molar mass होता है न यह मेंच का moles आ जाएंगे half moles तो हमें मिल गए volume कैसे मिलेगा volume of solution क्या solution का volume दिया हुआ है बिलकुल नहीं दिया हुआ solution को मास दिया हुआ है पर यहां तो density दी भी है न क्या करेंगे density का formula होता है है mass by volume density दी है 1.2 मास है solution का ही रखना है 100 ग्राम वोल्यम आ जाएगा आपका 100 अपान 1.2 ml लीटर में करना जुरूरी है मोल्स हाथ में आ गया वॉल्यम हाथ में आ गया वेटा पुट कर दो मुलाइटी नहीं आ जाएगी तो यह तरीका वाइफ होल लॉजिकल मेथट कैसे इसे करा जाता है अगर आपको shortcut यूज करने जो कि हम यूजली एक्जाम में shortcut यूज करते हैं कि अगर हम इसे करने बैट है बहुत टाइम खाजाए question हम diet question करेंगे shortcut method से diet formula apply करेंगे तो formula होता है मुलाइटे निकालने का mass percentage अगर दिया है देखिए कैसे निकालते है तो moality equal होती है बेटा mass by mass percentage into density into 10 divided by molar mass किसका molar mass divided by molar mass solute का यह formula याद रखिएगा very important formula यह formula से आप direct moality find कर सकते है तो density दिया हुआ है और अगर आपको mass percentage दिया हुआ है कैसे ज़र apply करना यह formula उपर तो उपर करेंगे देखो apply 20 percentage था और density 1.2 थी तो तो एने वेच का 20 percentage था mass by mass और density थी वह 1.2 थी करो मुलाइटे निकालो 20 into 1.2 into 10 molar mass के तो था 40 diet solute पर वेटा आंसर आपके हाथ में क्या दिख रहते है दिमा लगाना है नहीं जाए ज़ए धियार दियादा यह density जो है this density is gram per ml ml एकी बोल लो cc मला क्योँबी सेंटिमेटर बोलो एकी वाग ता इस density जो कुछ वैसा ही question है, mass percentage दिया हुआ है, density दीव ही है, solute है, sulpheic acid, diet apply करना formula, diet apply करना और बताना इसमें से कुन सा answer आने बाला है, चलिए, कर दीजेगा formula, apply और question solve कर दीजेगा, मैं move करती हूं, next question में, आप कर दीजेगा, answer कर दीजेगा post, ठीक है, चलिए, अगला है बेटा, mol molality, molality, molality का है, छोटा भाई, छोटा भाई है यह small m से नोट करते, molality बढ़ा था, molality जोटा हो था, difference क्या है, difference बज चोटा सा ही है, formula तो हही है, इसका number of moles of solid उसमें बही होता है, different ऌया है, different यह है, denominator में उसमें क्याथा, volume of solution, इसपर denominator में क्या है, mass of solvent, mass of solvent जैसे वो लीटर में था ये kg में उतना चाहिए उस में denominator में molality में solution था यहाँ पर solvent होता है वो लीटर में था volume में तो ये kg में होता है तो अगर मैं volume mass of solvent को मैं 1 कर दू तो molality will be equal to what? molality will be equal to moles of solute can I say that molality is the number of moles of solute वही तो है कब जब solvent का mass के इतना 1 kg it is the number of moles of solute किस में dissolve है जो 1 ये 1 तो ये ची हट जाएगी और molality आजएगा moles के equal तो define करते है इसको define करेंगे बेटा number of moles of solute number of moles of solute dissolve in 1 kg of solute unit क्या होगी? unit लगा लीजी अपने असाब से mole per kg होगी एक तो है ना? mole per kg दूसरे यूट कर लीजी small m में लिखते हैं और कभी कभी इसको molar लिखते हैं कभी कुछ भी लिखा होगा यह molality की बात करता है question कैसे आएंगे? question देखिए चली आजाईए तो question है यह solute है जो dissolve किया है इतने पानी के अंदर molality पूछ रहा है क्या करना है? पहले तो solute का mass लिखा हुआ है इससे moles निकाल लीजीए क्या दिक्कत है 5.6 moles की molar mass क्या होता है? 2 into 23 plus 12 plus 3 into 16 मतलब 46 plus 12 plus 48 106 हो गई है 106 आगे हमारे moles moles हाथ में आ गए अब इसके भी यह क्या है? molality का जो formula होता है moles of solute पर रखते हैं वो तो आ गए हाथ में हमारे solute के moles अब रखना है नीचे क्या? solvent का मास solvent का मास कितना दिया है? 400 gram दिया है तो रख लीजीए क्या दिक्कत है? 5.6 upon 106 into 400 पर ये gram में है convert कर ये kg में divide होगा 1000 से 1000 जब नीचे जाएगा तो ये उपर ही ले जाएए इतना नीचे जाना है? उपर ले जाएए इसको और into 1000 कर दीजिए आपका answer आजाएगा molal में ठीक है? चली, आगे बढ़ते हैं इसको करने से पहले कुछ और एक चीज़ जान लो note लिख लो बेटा molality और molarity में से कौन सा depend करता है temperature पर अगर temperature बढ़ाएंगे देखो moles तो दोने के formula में क्या है? दोने के formula में moles common है दोने के formula मोल साते है इसमें volume of solution आता है इसमें mass of solvent आता है moles तो कभी घटते बढ़ते नहीं बरावर रहते हैं हमारा amount same है अगर हम temperature बढ़ाएंगे तो इसमें most घटेंगे बढ़ेंगे नहीं यह कि अगर temperature बढ़ाएंगे तो volume बढ़ता है पता है ना? तो temperature बढ़ाने से क्या होगा बेटा? temperature बढ़ाएंगे तो volume of solution बढ़ेगा volume of solution बढ़ेगा तो अगर volume बढ़ेगा, तो molarity क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, इसका मतलब, molarity is temperature dependent. तो अगर volume बढ़ेगा, तो molarity कम, मतलब इसका मतलब है, it depends upon temperature. लेकिन molarity में अगर temperature बढ़ा होगे, तो बेटा, कोई चीज न घड़ेगी न वड़ेगी हो, कि मास और वेट तो हमेशा constant ही रहता है, moles, moles, always constant. तो ये जो है, weight of solvent, constant रहने वाला है, जब ये constant रहेगा, तो molarity जो है, ये है, independent, किससे independent है? independent from temperature. लिख लो, molarity, एक से के न, यहाँ लिख लेते हैं, independent from temperature. याद रखिएगा, तो अगर आप कुछी चीज की molality कश्मीर में न आ परहे है, या अगर आप कन्या कुमारी में न आ परहे है, तो अलग-अलग आ सकती है, same solution की भी, क्योंकि molarity depend करी temperature है, बड़ा वला है, छोड़ा वला है, molality जो है, वो same रहती है, कहीं में चले जाएगे, इसे molality एक better term है concentration find करने का, याँकि वो चेंज नहीं हो रहा है temperature से, पर molarity अपना रंग बदल देगा temperature के साथ सा, रंग मतलब concentration बदल देगा, रंग नी बदलने वाला हो, तो बच्चों, अगर कभी आप से mol fraction निकालने के लिए बोल रहा है, और आपको molality दे रखा है, या वाइसर वर्सा है, तो direct formula apply इसमें कर सकते हो, direct एक formula लगता है, formula क्या है बच्चों, formula है, molality equal to mol fraction of solute upon mol fraction of solvent, AB का मतलब, A का मतलब है solvent, बिटा, और B का मतलब है solute, होता है, तो A मान के चलते है, into 1000 upon molar mass of word solving, या रखेगा, you can apply diet formula, और आप molality निकाल सकते है, mol fraction से, बहुत असान हो जाता है, इससे निकाल रहे है, या रखेगा हमेशा, अगर दो component है, A और B, तो या रखेगा, mol fraction of A plus mol fraction of B, हमेशा मिला के 1 होता है, वांकि सब fraction मिला के हमेशा 1 आता है, इफ यॉर्ड, all the fraction of the component हमेशा 1 के इकवल होता है, अगर मान लिए जए इसमें 3 component है, A है, B है, C है, तो mol fraction of A plus mol fraction of B, कभी 1 के इकवल नहीं होगा, तो तीनो को मिला कर 1 के इकवल होगा, ठीक है, एक चीज़ और सुन लिज़े, अगर इतना सुनी लिया है, आपने, एक चीज़ और सुन लिज़े, अगर मैं कभी कहूं आपको कि बेटा मेरे पास 2 molal solution है, 2 molal, क्या आप इसको open कर सकते है, मिल्कुल कर सकते है, आपने 2 molal open किया था था न, ऐसे कर लिज़े, molality क्या होती है, mols of solute divided by mass of solvent, कर लिज़े न, open पर क्या है, 2 mols of solute in, क्या, 1 kg of solvent, याद रखिएगा, 2 mols of solute in 1 kg of solvent, याद रखिएगा, मैं बोलू 10 molal है, 10 molal का मतलब, अपने आप से कॉफर में लिखिए, 10 mols of solute in 1 kg of solvent, काम पढ़ेगा, बहुत ज़्यादा काम पढ़ने वाला है, आपको बच्छो, आई गया, दिखो, काम पढ़ गया, क्या है, क्या है, क्या है, mol fraction, निकालना है, दिया हुआ है, molality, उसको open कर ये, 1 mols of, 1 mol, not mols, of, क्या, solute in 100, नहीं, 1 kg बोल दीज़े, या 1000 gram mol, 1000 gram of solvent, ठीक है, अब करना क्या है, आपको, आपको solute के mols पता है, mol fraction निकालना है, आपको solute का, तो mol fraction और solute कैसे निकालेंगे, mol fraction और solute कैसे निकालेंगे, solute के mols, divide by total mols, solute के mols तो दे रखे, 1, total mol कितना, total mols मतलब, solute और solvent दोनों के mol, ठीक है, तो यहाँ पर solvent जो है, यह aqua similar solvent, पानी है, तो solvent जो है, हम water है, तो water का mass दिया हुआ है, बुस्या जाएगे water के, क्या हो जाएगा, 1000 upon 18, करिए, 55.55 आता है, यह value बच्चों को याद दे जाएगी, 1000 by 18 कितना होता है, करिए बार काम पढ़ता है, हो जाएगा यह, 1 upon 1 plus 55.55, करिए, answer आ जाएगा, आपका, I think, C option, इसमें answer आने वाला है, ठीक है, तो solve करिए, समझ में आ गया, आगे बढ़ते बेटा, अगला question है, आपको molarity दे रखी है, आपको density दे रखी है, और आपको, अच्छा, molarity पूछी हुई है, और आपको molality दे रखी है, तो molality जो है, वो 1.5 है, density जो है, वो 0.15, ग्राम पर CC, CC मतलब MLE होता है, CC मतलब होता है, cubic centimeter, और वो MLK एक्वल होता है, तो ग्राम पर CC और sulfurous acid है, H2SO3 है, बच्चे, वो है, इसका पूछा हुआ है, मिकालों, molarity क्या होगी, तो या तो आप direct formula या पूरा solve कर लो, मर्जी आपकी है, पूरा कैसे करोगे, मुलायटी का formula होता है, number of moles of solute upon volume of solution, बार बार लिखने के बार, तो formula याद होई चुका होगा, बेटा जी, इसे open कर लीजिए, आपको moles मिलेंगे, कैसे, इसका मतलब होता है, 1.5 moles in 1000 gram of solvent, solvent क्या है, पानी ले लीजिए, कोई नहीं, solvent लिखले, 1000 gram of solvent, Molts to 1.5 है, बौर मिल गया, volume चाहिए solution का, volume चाहिए कैसे करेंगे, volume density दी है, solution का mass मिल जाए बताड़ों, density का mass मिल जाए, kyla solution का mass मिल जाए, तो volume चाहिए में,מה qui दे रखा है, कहीं दे रखा है, यह नहीं दे रखा है, तो solvent का mass दे रखा है, तो क्या करोगे लगाओ दिमाग यह है solute के moles sulfurous acid है तो भाई solute के moles है वो दिये वे आपको 1.5 इस moles से mass निकाल लो ना इसका molar mass molar mass कितना होगा वो निकाल लो H2O3 का 1.5 W upon molar mass जो होता है put करो molar mass अगर आपके हाथ में आगया तो आपके पास solute का mass आगया solute का mass आया solvent का mass पता है ना क्या करोगे add कर दो क्या मिल जाएगा solution का mass तो जो value जो value आपको यहाँ आप यहाँ पूट करें W की जो value आएगी तो mass of solution निकालने के लिए यह value को plus कर दीज़े किस के साथ 1000 के साथ क्योंकि यह solvent का mass पता एक बार solution का mass volume पढ़ गया density दीए solution की निकाल लो ना क्या निकाल लो volume निकाल लो volume आगया put करो answer आएगा और क्या यह है जो हमने तरह यह है usual method यह है arm जिंदगी चलो move करते हैं towards not arm जिंदगी में और वो है direct formula इतना दिमाग लगाना निक्जाम में direct formula निकाल लागाएंगे और answer आएगा तो relation क्या है molality, molarity और density में सीखिए मेरे साथ relation तो जो question मैंने अभी आपको कराया मैंने कहा direct formula है direct formula क्या है लिखो भई लिखो तो direct formula है molality equal to thousand into molarity upon thousand into density d4 density minus molarity into molecular mass of B, what is B? solute I told you, तो ये diet formula apply करो भई उपर वाले question में आपको molality दे रखी थी आपको density दी थी molar mass तो पता ही था solute कुन सा था solute आपका था sulfurous acid, तो diet पूट करते आपका molarity आजाता तो भई M लिख लो बच्चो M है molarity D है density वैसे पता तो है इस सब के क्या मतलब होता है MB is molar mass, मतलब gram molecular mass molar mass किसका बच्चो solute का स्मॉल M जो है पड़ पाएंगे जो इडॉक चैप्टर आने वाला है आगे chapter number आपका volume 2 का ठीक है तो equivalent weight होता क्या है equivalent weight होता है बच्चो molecular mass molecular mass divide by n factor nf का मतलब है बेटा n factor n factor तो बच्चो हमको तो आता है molecular mass निकालना है वो तो कोई आत्मी अभी सब कुछ करते हुए आ रहे यह n factor क्या है पहली बार सुना है n factor तो सीखो बेटा n factor क्या होता है n factor calculation क्या होती है acid, base, salt क्या अलग अलग होती है तो n factor मतलब कित होता है कितने electron exchange हुए reaction में कितने electron participate कर रहे उस reaction में कैसे निकालोगे देखोगे electron अंदर जा कर गया नहीं देख पाओगे न कैसे निकालोगे तो तरीका है निकालने अगर वो acid की बात करता है acid की जो जितने वो h plus दे रहा है वही उसका n factor है जितने h plus दे रहा है वही n factor है जैसे कि hc will give how many h plus hc लेता है 1 and h plus तो उसका n factor हो गया 1 बताइए h sulfuric acid कितना देगा आपको h plus वो देगा 2 तो n factor हो गया 2 what about nitric acid nitric acid give how many h plus वो देगा 1 तो n factor है 1 मतलब कह सकते है बेटा कि acid के लिए n factor है number of replaceable बंदब जो आयन दे रहा है बोस replaceable h plus इतना आयन दे रहा है उतने h plus आयन और इसको एको नाम जानते हैं हम से बोलते है basicity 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 वर्ड है तो basic से लिए लेकिन वो बेस की नहीं होती basicity अचिट की होती है basicity का मतलब होता है कितने h plus आरे है basicity और basic के लिए यूज करते हैं acidity acidity मतलब कितने OH मानियस दे रहा है वो base समझे लो तो basicity acid के लिए है acidity base के लिए है उल्टाया होड़ा सा बात वही है basicity मतलब कितने h plus दे रहा है अगर मैं आप से पूछू बच्चो बताओ acetic acid CH3 COOH चलो break के दिखाती हूँ आपको यह break होके ऐसे break होता है CH3 COO negative plus H plus now tell you what is the n factor for this basicity क्या होगी इसकी 1 H plus दे रहा है तो बेटा n factor 1 इतना जान लिया है बहुत अची बात होड़ा और जान लो दूसरा है boric acid boric acid H3BO3 boric acid लिख लो इसको boric acid बेटा boric acid जो है बताओगे कितनी basicity हो कितने H plus देगा यह तो देखके तो 3 लग रहा होगा 3 पर भही याद रखिए इसकी basicity 3 नहीं होती है 3 H plus नहीं देता है boric acid असल में इसको ऐसे करते है और यह 1 OH minus लेता है acid are also those elements which accept OH minus किसने कहा यह मैंने तो नहीं कहा आगे जाके लोग बोलेंगे पड़ोगे आगे इसे भी acid कहेंगे जरूरी ही H plus दे जो OH minus आपका लेता है उसको भी acid ही कहा जाता है तो boric acid यह होगी एक OH minus ले रहा है H plus को ही देता हूँ तो इसलिए boric acid आपका जो होता है एक ही ले रहा है इसलिए इसकी बेस्टेटी कहती होगी बेस्टेटी हो जाएगी आपकी 1 तो N factor इसका हो जाएगा 1 ठेके चलिए इसके इलावा phosphoric acid H3PO4 बोलते हैं इसको orthophosphoric acid orthophosphoric acid बेटा कितने देगा H plus आयें तो इसका structure कुछ ऐसे होता है बेटा याद रखिए जो H O के थूँ connected है वही निकलेंगे सरफ क्यों? आगे जानेंगे हम पर जो H O के थूँ connected है वही H निकलता है यहां सारे H जो है उसके बीच में O आ रहा है वह connected है through O तो इसलिए सारे H दे सकता है जितने दिखे रहे है तो इसका N factor होगा 3 क्योंकि यह 3H plus दे सकता है अगला है आपका next वह है H3PO3 H3PO3 जो है इसे बोलते हैं orthophosphorous acid नाम रखिए याद फॉर्मला रखिए याद orthophosphorous acid बेटा ये इसका structure कुछ ऐसे होता है O H O H और O सारे खतम होगे तीन थे तीनों लग चुके तो बिचारा H लग जाएगा अकेले ही अब मैंने खा है H plus निकलेगा वहाँ से जो connected होगा O से ये H connected P से निकल नहीं पाएगा 2 ही निकल सकते हैं तो इसका N factor आपका होगा 2 लग रहा है तीन निकलेगे निकलते से 2 ही 2 ही H plus निकाल सकता है जो connected हो से अगला है बेटा आपका hypo phosphorus acid H सरी PO2 hypo hypo phosphorus acid कितने देगा H plus है तो बनाओ structure इसका OH, H, H कितने एक की तो लग रहा है हो connected हो से कितने देगा सब बता देंगे अब तो 1 ही होगा याद ना चाहिए ये याद होने चाहिए तीनों के तीनों और साथ साथ बोरी के acid वाला भी याद होना चाहिए acid एक acid तो हरको बचा याद करता है याद होना चाहिए ठीक है जो लिए दी हो सारे important है आगे बढ़ते है ये तो हो गया base के लिए अब base की बात कर लिए तो बाकी की बात नहीं करेंगे acid के लिए होगा है sorry तो अच्छी की बात करी है तो क्या base की बात नहीं करेंगे तो number of OH- donated जतने OH- वो देगा जैसे कि अगर आप पूछों बचों बताओ NaOH कितने देता है OH-1 देता है तो N-factor हो गया 1 what about calcium hydroxide कितने देगा मैं ये कितने देगा 2 देगा मैं तो 2 हो गा aluminium hydroxide 3 OH है 3 OH- कितने हो जाएगा N-factor 3 पेस का कितने OH- जाहते हो निकालो न अच्छा इसको क्या कहेंगा इसे उसकी base city देगा इसको बहुते हो acidity बोलते है acidity जो पेट मोरी वो acidity नहीं है acidity मतलो कितने OH- next पड़ते है to acid based के लाबा को salt भी होते salt का भी निकालना परता है आपको salt से है 900 करेंगे 900 मैं क्या करेंगे 300 को टल सब को चार्ज OH सब पॉलनों सब्माइटिव चार्ज और नेगटिव चा्थ कोई में चैठ चले चालेका पिर दोनों हुते हैं जो प्लस होता है automobile होता है तो टो टल call inगलाज चार्ज कुछ भी निकाल दीजिए वह गए जैसे कि मैं बूलू आपको अगर कोई इस और अगर प्लस है पॉस्टिव चार्ज वान इस यह मतलब अगजूट से होता है चार्ज मतलब है यह नहीं हमेशा एकोल है आपको जितना पॉस्टिव होगा उतना ही नेगेटिव वाला चार्ज होगा बराबर होने तो इसका एंट फैक्टर वन है मतलब एक एन इसोडियम ने इलेक्टर दिए एक को रोने लिए होंगे एक ही तो हुए ने चल बंदव अगर मैं आपसे पूछू यह पते ट्रिक भी इसे कर लेगे दिमा लगाना नहीं आगे इसे देखूं यहा जैसे यहां पर NACL में X की वाल्यू 1 है और य की वाल्यू यहां 1 है कुछ लेगे तो वन ही मानेंगे न तो जो एन फैक्टर होता है सौल्ट का वह होता है X इंटू Y बस बस यह याद रखे एक्स Y को मैंटिप्लाय करें फैक्टर आपके हाथ में सौल्ट जैसे गर मैं आप A वाला पार्ट है this one is A and this whole is B कितना है A 2 है 2 एने B कितना है SO4 एक पूरा B है SO4 कितने है एक ही है तो यहां पर देखो बेटा X की वाल्यू 1 कंपेर करो Y की वाल्यू कितनी है X की वाल्यू 2 sorry sorry Y की वाल्यू 1 तो XY कितना हो गया 2 इंटू 1 तो यहां इन फैक्टर कितना हो गया इसका तो डाइट मिटिप्लाइए करो दिमाग मत लगा हो जादा अगला देखो अगर आपसे पूछों बटा बताइए what about Aluminium Phosphate Alpo4 Aluminium Phosphate Aluminium Phosphate नहीं लूज करते एक काम करते इसका बताइए what about this one Al2O3 बताओ कितना होगा तो कितना होगा X की Value कितनी होगी 2 Y की Value कितनी होगी 3 Multiply करें X into Y कितना होगी 6 तो इसका N Factor जो होगा 6 होगा बस Multiply करते जाना कुछ नहीं करना है ठीक है तो यह सब तो सीख लिया आपने तो अगर आपने इन Salt का सीख लिया है तो एक Salt और होता है हमें दो तरहाँ के सॉल्ट मिंग्स होते है ये जानलों डबल स नमोर दो तरहां संवर्ट गर तरहां के सॉल्ट हो और नहां को थो पुटैस अलम इसका फॉर्मला होता है k2SO4 dot al2SO4 al2SO4 whole thrice dot 24H2O लगड़ा हुआ क्या लिखते हैं मैंने कुछ नहीं है potassium sulfate और aluminium sulfate को मिला कर बनाया है potassium sulfate का formula यह रहा plus k aluminium sulfate double है ना 200 मिस करेंगे water crystalline 24 होते हैं यह यादटना यह यादटना यह आपको practical exam बहुत पूछते question की बताओ formula क्या पुटाशलम का double salt preparation भी practical मिसकी तो आगे बढ़ते हैं इसका कैसे निगाले n factor तो how to find factor double salt तो आप individual का निकालोगे n factor दोनों का n factor निकालकर आप दोनों को plus कर दोगे n1 plus n2 कैसे चलो सीखते हैं k2SO4 का n factor क्या होगा बेटा है ना क्या होगा n factor 2 और यहां कितना SO4 एक ही है तो यह हो जाएगा 2 n factor n1 आजाएगा 2 al2SO4 whole thrizer कितना होगा तो इसका x की value 2 y की value 3 2 into 3 मतलब 6 तो यह 2 है यह 3 है 2 n factor मिल गए आपको दोनों के तो total factor क्या हो गया n1 plus n2 और यह जाएगा 2 plus 6 मतलब 8 तो यह आगया n factor अब n factor निकालना आ गया तो करना क्या है वही अगर आप से कोई पूछे equivalent weight निकाली है तो निकाल लोगे न इसमें क्या है जैसे कोई बोले की बताओ की बच्चो H2SO4 का equivalent weight कितना होगा कैसे पता करेंगे तो molecular weight divided by n factor होता है कितना होगा n factor बोलो बोलो कितना होगा 2 होगा n factor है ना और molecular mass कितना है इसका करो 2 plus 32 plus 4 into 16 कितना हो गया गो जाएगा around 98 इतना प्रैक्रस कर लो मास सपिया तो चाहे तो equivalent weight 98 divided by 2 कितना होगा 49 होता है इंफेक्टर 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 आप समझ गया तो equivalent weight कुछ भी नहीं है आपके लिए I hope it is clear to you next move करते है इसका application कहा होगा normality मे normality क्या है molality से ही है normality normality symbol क्या होगा N ही होगा normality का formula क्या हो normality एक पहले compare करो molality से जाल अख लिए हो जाएगा molality जो था आपका वो था number of moles molality upon volume of solution liter में यह तो था formula molality का normality का formula क्या होगा normality का formula होगा उसमें बस उपर change हो जाता है solute के moles नहीं होते number of gram equivalent होते gram equivalent यह क्या है पहली बार सुना है चलो कोई नहीं बता देंगे gram equivalent और divide by क्या वेटा divide by volume of solution किसमें ? liter में ठीक है gram equivalent क्या होता है number of gram equivalent से लो mol जैसे होता है हलका difference होता है पहले इसे निकालना सीख लो ठीक है चलो पहले एक question कर लेते molality में अच्छे सिख जाएंगे पहले unit देख लो unit क्या होगी unit क्या होगी इसकी तो इसे gram equivalent ही बोलते है और लीटर होगा तो unit होगी gram equivalent per liter कभी-कभी n भी बोलें कभी-कभी normal भी बोलेंगे यह नॉर्मल बाते हैं यह units होगी question अगर आपको ऐसा आजाए कि 2 gram equivalent है in 1 liter of 2 liter of solution बताओ normality क्या है भई क्या करना है 2 by 2 हो गया न 1 gram equivalent दिया हुआ है तो निकाल दोगे normality normality दिया है volume दिया है तो gram equivalent निकाल दोगे simple है question इतना simple नहीं आता न यह तो बहुत ही मामूली सा question है question कैसा आता है बच्चो question जो आता है वह आपको इस तरीके से आता है आपको ना मोस देगा हो या मास देगा थोड़ा समझ लो normality और समझ लो तो बच्चो जान लो क्या होता है gram equivalent भी question तो simple नहीं आएगा तो gram equivalent होता है number of gram equivalent given mass upon equivalent mass yes समझ में आ गया यह चीज क्या समझ में आया अगर आप notice करो जो आपके number of डिस हे muscularity में नमBER Of Moles उसकर तो यह होता है given mass upon molar mass, भे होता है 산 normality में gram equivalent होता है give t equivalent Rate 라 equivalent rate होता है equivalent weight होता है तो equivalent weight क्या होता है यह पढ़ा था molecular mass divided by n factor तो मैं इसकी value इसकी formula put कर तूँ कैसमे बनाना क्या होगा तो number of gram equivalent आपके हो जाएंगे given mass upon molecular mass into n factor बेटा कह सकती हूँ अब यह यह कहीं देखा था कहीं देखा था इसको कहीं याद आरा प्राणे जनम का कुछ खोयावा चीज कहीं कहाँ देखा था यह हमने यहाँ देखा था given mass and molar mass क्या होता है मोल्स होते हैं कब से बगड़ते भी आरे है तो यह क्या हो गया मोल्स number of moles into in factor कुछ समझे ना number of gram equivalent कुछ नहीं होता है moles into in factor होता है और अगर मैं यह gram equivalent का value है moles into in factor यह normality के रखदू formula में रखदू formula में क्या आएगा चेक करो एक बड़ चलो पही करी लेते हैं चेक एक बड़ तो normality जो था आपका वो था number of gram equivalent अपन volume of solution ठीक है लीटर में gram equivalent क्या था number of gram equivalent moles into in factor चलो पूट करके देखते है तो normality है number of moles into n factor upon volume of solution पिटा कुछ याद आ रहा है फिर से पुराने दर्म में कुछ चीज़े याद आ रही है मुझे तो आ रही है यह number of moles volume क्या होता है क्या होता है यह तो molality तो होता है यह तो क्या किया हमने हमने normality को molality से relate कर दिया है क्यों किया है चीज़े easy करने के लिए कौन निकाले है gram equivalent अगर आपको mass दिया हुआ है volume दिया हुआ है आप सीधा molality निकालो molality को multiply करो n factor से normality आपका जट से आएगा gram equivalent में पढ़ना ही नहीं हमें हमें जब normality निकालनी है हमें molality निकाल के normality निकालो असान पड़ता है ठीक है जैसे की एक question दिखके बताती हुआ आपको कैसे माल लीजे question ऐसा आए आपको बोले की 98 gram of H2SO4 है in one liter of solution ठीक है और बताओ इसकी normality क्या होगी पहले molality निकालो ना simple कर लो molality निकालो molality क्या होती number of moles है volume होती बेटा mols निकालो इसके moles होंगे 98 by क्या molar mass कितना होता है 90 80 होता है कितना हो गया 1 1 हो गया volume कितना है volume इसका 1 liter है put करो molality कितनी होगी 1 by 1 मुलाइटी वन ही आगी बहुत इजी क्वेश्चन दिया मुलाइटी वन दे दी अब normality होती है क्या normality होती है molality into n factor 1 into बोलो कितना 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 इन फैक्टर है 2 normality आगी 2-1 तो समझेगी नहीं तो आपने easily कर लिए ग्राम के निकालते इतना रंबा चोड़ा करते से जाधा सिंपल कर लिए माइंड को कॉंपलेक्स करना सिंपल करना एक दम चलिए normality से बाहर जादा कुछ हो जाना नहीं हमें इतना ही करना इतना अच्छे से आगया बस पास रुख जाए बस आगे आजाए यह है mixing of solution जो आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला कहीं भी क्या होता अगर आपने दो चीज़े मिक्स कर दी है मिक्स का मतलब आपने किसी solution में मालो आपने water add कर दिया है मालो आपने solution के अंदर water add कर दिया है चाहे acid के अंदर add किया है चाहे base के अंदर add किया water add कर दिया है यह माली जे आपने दो एसेड को आपस में मिक्स कर दिया है दो एसेड को मिक्स कर दिया है यह माली जे आपने दो बेसिस को मिक्स कर दिया है दो बेसिस को क्या कर दिया है मिक्स कर दिया है इं तीनों में मिक्स करने से हैं इसे इन तीनों में मिक्स करने से कॉंसेंट्रेशन विसेंटिन के ňक रही रहे जवकी इसे रखने साथ काया है जिसारी वहीतव ॥ी प्र्फर्न बढरम आक मिक्स करो अताम थाठी सबस्क्रार करनेगा assim सब्सक्राट का सिन का मतलब किया Państu सब्सक्राइब यह अइंदर यह BASE के रहे हैं जाय со कि sulfuric acid जो कि अलड़ी दो मोलर था इसमें 500 ml पानी आड़ कर दिया इसका वॉल्यू पहले 500 ml था इस डायूटेट तु वन लीटर का मतलब समझ तो उसे डायूर पानी डालके उसका वॉल्यू वन लीटर कर दिया गया है अगर यह अगर दियूटेट्ग किसे करेंगे इस question को बेटा concept लगा लो या अब सीधा formula प्लाइकरो जाद दिमा लगाना नहीं है एक बाव इस ने वाघ्वा लाइट बेस्ट अप्छिन पहले concept सिको पानी डालते हैं तो क्या चीज नहीं बतलती वॉल्यूम चेंज होगा एच प्लस के जो मोल्स है जो आसेट के मोल्स है क्या हो चिंग होने वाले तो पहले बता दो कि अभी कितने मोल्स है तो मोल्स निकाल लो इसके तो मुलाइटी होती है मोल्स बाइव वॉल्यूम टू इकवल टू मोल्स बाइव फाइफ फंड्रेड इन टू थाउजन भी करते ना बच्चो यह एमल में है तू करते ना नमबर ऑफ मोल्स होगे कितने वन तो इसमें बेटा वन मोल एच्च तो फोर का है पानी डालने के बाद क्या जो वन मोल एच वाइटा बड़ेगा तो भाई मोल्स तो अभी वहन है वॉल्यूम कितना हो गया वॉल्यूम फाइनल वन लिटर हो गया है तो निमलायटी क्या होगी वन बाइवान मतलब निमलायटी फन आचुकिए दो से एक होगई लैटी आधि होगई देखरो अब मैं कहती हूँ ऐसे म करते हैं, M1 V1 equal to M2 V2 M1 initial moliarty, V1 initial volume, M2 final moliarty और V2 final volume चलो बच्चों, apply करो यहां पर M1 कितना है? 2 M1 2 है V1 500 है ML में रखरो, तो V2 पी रखना ML में, ठीक है न? V2 कितना है, बेटा, V2 1000 ML हो चुका है, 1 लीटर रखेंगे, 1000 ML, because every unit has to be same, तब यह रखेंगे, M2 पता नहीं कितना है तो यूस करें, dilution की equation, M1 V1 equal to M2 V2 2 into 500 equal to M2 into 1000, बच्चों, कितना हो जाएगा यह, 2 into 500 upon 1000 दोनों की value बराबर आगे, उपन नीचे 1, 1 क्या, 1 molar same ही तो आया, देखो answer तो क्यों दिमाग लगाना जाहेट formula लगाऊना चलो यह question आप लोग खुद करना, देखते हैं यह question कैसे करोगे, जहां लिएगा, diluted by 1 liter है, diluted to 1 liter नहीं है, I told you by or 2 में difference क्या हो, बटाँ next question है, यह बोल रहा है, कितना volume sulfuric acid डाले, sulfuric acid container रखा हुआ है जिसका यह concentration है, mass by mass percentage, यह density है 49 percentage w by w है यह, और density जो है, it is 1.6 gram per ml, जो हमें यह बना दे, sulfuric acid जिसका mass by mass percentage 12.2 percent हो जाए w by w percentage और density, 1.2 हो जाए सब कुछ चेंज हो जाए, सब कुछ चेंज हो जाए और volume इसमें अभी हो जाए 300 ml, तो कितना sulfuric acid यहां से इसमें से लिया जाए कितना sulfuric acid डाले जाए, तो पहले तो इसकी पहले molarity निकालो, molarity molarity निकालना आता है, वहीं molarity हो जाए पता है, molarity equal to क्या होता है, 1000 into density one second molarity का रिलेशन क्या हो जाए, माला परसंटेज से mass by mass percentage into density into 10 divided by molar mass apply करो, निकालो भई, निकालो molarity molarity यहां से निकल के आपके हाथ में सबकुछ दिया, molarity हाथ में, molarity इसकी में निकालो, molarity निकालो तो यह M1 हो गया, यह M2 हो गया, बस V2 आपके हाथ में दिया हुआ है V2 आपके हाथ में, तो M1 V1 equal to M2 V2 apply करो, M2 V2 apply करो, क्या हो जाएगा, V1 आपके हाथ में आजाएगा, नहीं आजाएगा, एक बार V1 आपके हाथ में आगया, वहीतत है, आंसर कितना सर्फिरिक असर लिया जाए, पहले वाले solution से, M1 दिया, निकाला, M2 निकाला, V2 दिया वाता, वहीत पुछा वाता, इसने, हो जाएगा question नहीं, करो, solve करो question, मुझे बताना, answer क्या है आपका, ठीक है, चलो, अब mixing acid and acid की, जब acid-acid mix करोगे, याद रखना, यह acid-acid mix होते है, जिससे मान लीचे, मैं HCL, मैं HCL add कर रहे हूँ, तो देखो, पहले जब पानी mix किया था, तो पानी mix करने से, तो moles of acid बढ़े ही थे, लेकिन यहाँ बढ़ेंगे, कि दोनो acid mix हो, दोनो H+, देने वाले हो, दोनो H+, H+, देंगे, तो moles of H+, बढ़ जाता है, ठीक, याद रखिएगा, तो इसमें क्या होता है, जो हम equation use करते है, final molality जो होती है, final molality, final volume equal to होता है, M1, V1, पहला वाला solution, plus दूसरा वाला solution, जितने भी solution है, वो सब को plus कर दीजे, equal होगा M final, V final के, जैसे कि, यह formula note करिए, और equation को समझते हैं, इससे, formula देखिए, यह तब है, जब दोनों same हुआ, same मतलब, SLSN नहीं, दोनों ही acid होने चाहिए, चाहिए, वो, sulphuric or nitric होई, sulphuric or acyl होगा, कोई ठरनी पड़ता, पर दोनों acid, तो जो हमारा next topic है, वो है, parts per million, PPM, यह बताता है, बेटा, कि कितना component dissolve है, per million of solution, per million मतलब gram में, मतलब, एक million gram solution में, कितना आपका solute dissolve है, वो पताता है, PPM, PPM एक quantity है, अगर solute बहुत ही, कम dissolve होता है, क्योंकि अगर आप solution को, million में बोल रहे हैं, तो solute का amount, मतलब, ज़्यादा नहीं है, तो जब आपका solute, बहुत ही कम होता है, मतलब, concentration बहुत कम होती है, तब हम PPM को use करते हैं, यह एक million solution के अंदर की बात करता है, तो PPM जो है हमारा, इसको हम बोलते है, parts per million, यह बेटा, million टेनल पावर 6 होता है, मतलब 10 lakhs, ठीक है, तो weight of component, weight of component in, 10 अदर पावर 6, gram of solution, solution, formula क्या होगा, तो formula होता है, PPM of component का formula होता है, weight of component, upon weight of solution, into 10 अदर पावर 6 Q, यह बेटा होता है, तो 100 से multiply करता है, यह बेटा होता है, तो million से multiply करेंगे, million इंदिप्लाइ करेंगे हैं, यह तो हो गया formula है, अब इसमें question कैसे आते है, simple question होगा, mass बोलेगा, solute का mass यह है, solution का mass है, बताओ PPM कितना होगा, कितना PPM है, यह इस तरह से question आएंगे, simple formula put करने है, question में कुछ नहीं करना है, और, हाँ थोड़ा different question है, वो बता देती हूँ, आपको जो थोड़ा different question बन सकता है, यह है, question लिखिए, चलिए, तो जो question थोड़ा सा अलग है, वो मैं आपको करवा देती हूँ, question है बेटा, question note करिए, और solve करिए इसको, ठीक है, question है, convert, one PPM, into, percentage, कैसे convert करेंगे, तो पहले तो PPM की definition से, यह रिपन को open करते हैं, one PPM मतलब की, one gram of solute in, tender power sex gram of solution, तो one gram of solute, किसके अंदर है बच्चो, in tender power 6 gram of solution, ठीक है, percentage निकालना है, mass percentage निकालना है, तो होमला क्या है, mass of solute, दे रखा है, mass of solution, दे रखा है, और into 100, because you are finding percentage, तो कर लीजिए क्या दिखते हैं, तो solute का mass 1, solution का mass, tender power 6, into 100, तो your answer will be, 10 to the power 4 ppm, minus 4 ppm, तो ये आपको answer मिलेगा, ठीक है, तो ये तो हो गया, ppm, आगे move करते हैं, last topic, हमारा stoichiometry and limiting reagent, तो पेटा, stoichiometry क्या होती है, चलिए समझते हैं, पर इससे समझ दे पहले, कुछ common reaction जान लेते हैं, एक बहुत important reaction है, वो है combustion of hydrocarbon, कोई भी अगर hydrocarbon, या alcohol burn होता है, hydrocarbon, कोई भी alcohol को आप burn करते हो, burn का मतलब होता है, oxygen से reaction करना, तो क्या मिलता है, आपको मिलता है, carbon dioxide, प्लस मिलता है, water, और बहुत सारी energy मिलती है, जो कि हमें मतलब निवस energy से, हमें बस, क्या matter है, वो देखना है, तो hydrocarbon, अनी hydrocarbon on combustion, will form CO2 and water, यह याद रखिएगा, तो माल लीजे, मैं एक reaction लेती हूँ, कुन सी, माल लीजे, मैंने आपका methane लिया है, और मैंने इसे combustion करा है, प्लस O2 करा है, तो क्या बनेगा बच्चों, CO2 बनेगा, और water बनेगा, तो stoichiometre limited region में, जब ही पढ़ेंगे, balancing आना बहुत जरू है, balance करना बहुत जरू है, तो balance कर लेते हैं, तो कैसे balance करेंगे भई, 4 hydrogen है, 4 कर देते हैं, carbon तो बराबर oxygen देखे, कितने हैं, आप पर 4 oxygen प्रवर्ट साइगे, 2 लगा दीजिए, यहाँ पर हो गए, आपके 2 moles of, अब stoichiometre कहती है, जो stoichiometre कोफिशिंट ही होता है, जो हम आगे लगा रहे हैं, 2 moles of oxygen से react कर रहा है, और क्या बना रहा है, बना रहा है, 1 mole of CO2, and 2 moles of water, ठीक है, यह तो बात रही, moles की, हमने बता चला कैसे, stoichiometre से, तो अगर मैं बोलो, मेरे पास, अगर 2 mole methane है, बताओ, 2 mole methane, कितना बनाएगा CO2, तो अगर 1 mole, एक बना रहा है, तो 2 mole, तो ही तो बनाएगा, अगर माल लीजर मेरे पास, 4 mole oxygen gas है, तो बताओ, 4 mole oxygen gas, कितना स्यूटो बनाएगी, 2 mole oxygen gas, एक बना रही है, तो डबल कर दिया, 4, तो उस तमरे डबल कर ये, 2 mole बनाएगी, तो हमने, सिर्फ कितना reactant चाहिए, वो नहीं, हमने कितना प्रवेट बनेगा, क्या बनेगा, सब बता रहे है, 22 कि मेंटरे, अगर ये moles में कर सकते हैं, तो हम इसको फिर बाकी में, इसे mass में, हम इसके कितने molecules हैं, कितना volume में, सब में इसको convert कर सकते हैं, अगर मैं बात करूं, मास की, तो मिथेन का मास कितना होता है, निकाल ये, 12 अगर बनेगा, 16 ग्राम, ऑक्सिजन का, O का होता है, 16 ग्राम, ग्राम टॉमिक मास, O2 का 32 है, तो यहाँ पर 2 O2 है, तो 32 कितना होगा, 64 ग्राम, जी, बिलकुल, 44 ग्राम और, वाटर का कितना आया, 36 ग्राम, इसका मतलब ये है, 16 ग्राम मीथेन, एक मोल बाद 16 ग्राम ही होता है, राट कर रहा है, 64 ग्राम ऑक्सिजन, और बना रही है, 44 ग्राम सीोटवाइब और 36 ग्राम आपड रही है, अब मुझे बताईए अगर मैंने मिथेन को 32 ग्राम ले लिया तो बताईए कितना ग्राम बनेगा CO2 अगर डबल करोगे मिथेन को CO2 डबल हो जाएगा ना कितना ना चाहिए 88 ग्राम देखो क्या कुछ नहीं है बहुत सिंपल है ट्रिपल कर दोगे अगर तो ये भी ट्रिपल हो जाएगा ऐसे ही करना है बस यही है अगर मैंने यह सो compare किया है मास के थूद चलो एक काम करते हैं थोड़ा molecule भी जान लेते हैं तो molecules कितने होंगे तो मिथेन में कितने हैं Na molecules react कर रहे हैं 2 Na molecules से बना रहे हैं Na molecules और कितने water के molecules 2 Na molecules यह सब relation molecules और अगर volume की बात करूं तो volume कितना हो जाएगा 1 liter stoichiometry 1 है तो 1 volume of methane याट कर रहा है 2 volume of oxygen से बना रहा है 1 volume of CO2 2 volume of water कहीं पढ़ा था यह फग्याटो लॉज में या गेलुसेकला कहां पढ़ा था हां यह लॉसेकला में पढ़ा था इसको उमने चलिए इस से खोड़ा से अप्लाय करते होड़े question जानते कैसे आएगे तो यही relation को यूज करती हूं मैं अगर मैं आपसे पूछूं बच्चों की मेरे पास आ लिजे 5 मोल्स ओटू है तो बताईये कितने मोल ओफ वाटर फॉर्म होगा बताईये तो देखें relation देखें उपर खाली रिलेशन क्या बोलता है 2 मोल ओटू बनाता है 2 मोल वाटर तो 5 कितना बनाएगा वाई 5 अगर 2 mol oxygen gas form करती है 2 mol of water ही तो अगर मेरे पास 5 mols of oxygen gas है so it will form 5 mols of water only जरुई नहीं आप हमेशा mol को mol से relate करें आप mol को mass से भी कर सकतें जिसे कि ऐसे question अगर पूछे आप से कि 1 mol methane एक mol methane 44 g co2 दे रहा है ठीक है 2 mol methane कितना देगा 88 g जरुई नहीं बोल लेकर मोल ही पूछे 10 g पूछ सकता है कि मास पूछ सकता आप से वॉल नहीं पूछ सकता है कितने molecule होंगे वो पूछ से आप से पूछते हो अगर मेरे पास माल लीजे 32 gram मेथेन का है तो बताइए कितना मोल से उटू बनेगा तो 16 gram एक मोल बनाता है 32 gram कितना बनाएगा 2 मोल तो मैं किसी को किसे रेट कर सकती हूँ बस रिलेशन रिलेशन देखना है चलो एक क्वेशन लिखती हो मैं इसमें क्वेशन लिखते हम अगर मेरे पास gram of gram नहीं इसमें लिखे molecules कितने molecules water के form होगे ठीक है water के form होगे कैसे करेंगे तो भाई देखिजिए 64 जो है वो आपका 2NA molecules form करता है water के लिख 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 लिखे 64 gram of O2 आपके 2NA molecules of water के form करता है तो 1 ग्राम कितने करेगा 2 Na by 48 यह न, तहीं, 64 64 2 Na by 68 64 और हमारे पास 48 दिया है तो 48 कितना करेगा 48 करेगा 2 Na by 64 into 48 तो यह हो गए हमारे पास molecules of water तो ऐसे हम किसे कुसरेट कर सकते हैं question एक देखते हैं, question बोला होगा है water form हो रहा है, H2 और O2 से बेटा तो H2 और O2 को मिला के आप water बना रहे हैं, चलो बहुत अच्छी बात है balance करना बहुत ज़री in questions में, तो यहां पर क्या आज़ेगा 2 करा देंगा, oxygen balance, hydrogen दुबार unbalance हो या 2 लगा दो इसका मतलब क्या है, 2 moles of hydrogen react करता है 1 mole of oxygen से बनाता है 2 mole of water अब question पूछा है, कितने water form होंगी, जब में पर 4 mole of hydrogen है, इसे बताता हो, answer, 2 से 2 बन रहे हैं, तो 4 से कितने बनेंगे तो अगर यह 4 होंगे mole, तो बेटा, यह भी तो 4 mole of water बनेगा, और क्या बनेगा ठीक है, अगर यह बोलता है, कि बताइए mass क्या होगा water, जब मैंने 4 mole of oxygen लिया है, तो बच्चों 1 mole of oxygen आप ले रहे हो तो फिर कितना mass बन रहे है water, कितना mass है water का ही, 2 into होगा, 2 into 18 2 into 18, 36 gram तो मतलब 1 mole of oxygen के साथ, 36 gram water 36 gram of water, तो अगर हमारे पास 2 mole of O2 है, 2 moles of 2 नहीं, कितने है हमारे पास यहां 4 mole दिये, बेटा 4 mole 4 moles of O2 है तो कितने मरेंगे water, 4 into 36 करिए, आंसर आगया हाथ में कुछ नहीं करना था, हो गया solve, अगला question चलो, move करते है, question है 3 moles ammonia के है, बताइए कितना N2 चाहिए, reaction है N लगा दिजिए इसको, reaction इस तरह से N2 plus H2 Habers process बोलते है, इसे Habers process, formation of ammonia by from H2, N2 and H2 called Habers process Habers, Habers ने किया था ना इसलिए, ठेक है तो अब सुने बच्चो तो balance करेंगे, 3 आ जाएगा, 2 आ जाएगा और क्या, तो यहां क्या बोलता है, यह question देखिए, 1 mol N2 react कर रहा है, 3 mol H2 से बना रहा है, 2 mols of ammonia, तो question है, अगर मेरे पास, 3 mols of ammonia है, 3 mols of ammonia तो कितने N2, कितने N2 required है, तो 2 mol of ammonia के लिए कितने required थे N2 1 mol of N2 required था, है ना, relations लिखो, तो 1 mol of ammonia, unitary लगाई है, एक बनाई unitary हमेशा 1 की तरफ करते है तो 1 by 2 mols of N2 हो गए तो अगर मैंने यहां पर कितने लिए, 3 mols ले लिए है ammonia के, तो कितना N2 चाहिए होगा इसके लिए 3 by 2 कर लो ना, और क्या 3 by 2 कर लो कितना होगा 3 by 2 N2 मतलब 1.5 तो 1.5 is the answer ठीक है, तो क्वेशन करिए जितना क्वेशन प्राक्टेस करेंगे उतना जादा क्या होगा आपका यह क्लियर होगा ठीक है, मेरे सासवा करते हैं यह क्वेशन, अगला क्वेशन चलिए आप खुद से करेंगे, सुक्रोस को बर्न करें सुक्रोस एक कार्बो हाइडरेट है तो सुक्रोस फामला होता है C12, H22, O11 बर्न करें, आक्सन और ऑक्सेजन ऑक्सन दे रहे, को भी कार्बो हाइडरेट हो भी आपको इस इंप्रोड़ देगा CO2 वाटर, तो CO2 और वाटर आपको यहाँ पर मिलेगा बैलन्स कर लीजे, इसको कैसे करेंगे यहाँ पर हाइडरोजन कितने है 22 है, यहाँ 11 लगा दीजे इसके लावा कार्बन 12 करतीजे कितने होई ऑक्सेजन, यहाँ पर हो गए 24 और यहाँ पर हो गए 11 24 प्लस 11, 11 तो यहाँ पर क्यारा यहाँ पर भी है तो यहाँ पर सेदब 12 करिए, हो गया 24 प्लस 11 यहाँ भी हो गया ठीक है, चलिए तो हमने बैलन्स कर लिया एक्वेशन को अब क्वेशन की दिमांड लिखते क्या है यह बोल रहा है, तीन मोल सुक्रोस लेंगे तो कितना मास बनेगा, तो देख लेते कितना बन रहा है, तो 1 मोल सुक्रोस जो है, यह 12 इंटू 44 ग्राम सी ओटू दे रहा है मास में, तो इतना है दे रहा है ना तो अगर 3 मोल लेंगे बच्चे 3 मोल लेंगे, तो कितना बनेगा, 3 से माल्टिप्लाइ कर देंगे ना और क्या करेंगे, तो यह है मास ओफ सी ओटू ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेशन लिमीटिंग रिएजेंट का है चलिए पहले समझ लेते है कि क्या होता है लिमीटिंग रिएजेंट तो बच्चो लिमीटिंग रिएजेंट का मतलब ही है जो रिएजेंट लिमिट में है लिमिट मतलब कम क्वांटिटी में है लिमिट है उसकी एक हर्द है उसकी वो एकसेस में नहीं है कैसे, क्या तो सपोस करिए कि मुझे एक नहीं एक शुगर क्रीजिचन बनाना यह जो बनेघा चोगर और पानी सी बनता है है चीनी और पानी का रेशयो मैंने फिक्स करto टिया है यसा मिक्षा की डिए तो में कितना या ड्म फिक्स होता नहीं है आप चौह कम सबक्रों कैले और आपका जो sugar solution बनेगा वो बनेगा आपका one glass यह one बनेगा एक चम्मच चीनी एक ग्लास पानी के अंदर एक sugar solution त्यार है यह ratio है एक चम्मच के अंदर एक ग्लास पानी जाना चाहिए एक चम्मच चीनी एक ग्लास पानी में जाना चाहिए अब किसी बच्चे ने अगर मान ल लिया और पानी जो है एक लास ही छोड़ दिया तो बताइए कितना शुगर सॉलिशन बनेगा क्या दो बनेगा यह एक सुलिशन कितना बनेगा तो बचों देखो यहां पर आपको लागे कि दो शुगर है दो चमचीनी है तो डबल बन जाएगा तो इसा नहीं होने वाला है क् चमचीनी तो एक चमचीनी एक ग्लास पानी में चला गया एक चमचीनी जो है उसके लिए पानी बचा ही ने तो वह एकसस है वह बच जाएगा और शुगर सॉलिशन तो आपका एक ग्लास ही बनने वाला है तो इसका मतलब यह है यह जो था एकसस था एकसस कितना एकसस था ए लीक चमद है एक्स्ट्रा था यहां चुनकि पानी जो था वो कम था हम अद्लिमीट में था वार्ट्रेश्ट था रॉडवानिक Tabii इस दो डीमिस्ट तो फिर सम्झ दाइब हम लेटीमिंगिद से मैं यूत जो बीचैनल कितना से हेचरप प्रडोल गराताब तो और JAMES जब लिमिटिंग एजन खतम प्रोड का बनना में खतम प्रोड आगे नहीं बढ़ेंगा कि एक्सस अकेला क्या कर लेगा तो कितना प्रोड बनेगा डिपेंड करता है लिमिटिंग रिएजन पर चली आगे बढ़ते हैं और साथ समस्थे इसको जड़ा माली जी इस बार मेरे यह पास वन स्पून शुगर है और टू ग्लास ओड़ा तो बताओ कितना मेंगा सुगर सॉलीशन वन बनेगा तो रेश्यो तो वन इस तू वन का था ना वनाने के लिए तो अभी चमच जो है चीनी का वह एक है लेकिंच पानी जो है दो ग्लास है कितना बने गा तो पानी अब एक्स्ट्रा हो गया और क्या यह जो हो गया यह एक्सेस में हो गया है और इस बार यह लिविटिंग कर रहा है कितना बनेगा सब्सक्राइब हो उड़ा लेकिन अगर मान लिजिए किसी बच्च ने समझदार बच्च ने चीनी का दो चम्मच लिया और पानी काफी दो ग्लास लिया तो बताइए क्या कोई लिमिटिंग रहेगा कुछ बचेगा कुछ नहीं बचेगा दो शुगर स्पून दो शुगर सॉलेशन बन जाएगा और देरेस्ट नो लिमिटिंग सब कुछ पफेक्ट राइट तो ऐसे पहले पैचान रहे तो हमेशा जब क्वेशन जभी भी सुनना, जभी भी आपको ऐसा हो, कि आपको reactant के, दो reactant के amount दे रखे हो, तो हमेशा question limiting reagent का होता है, क्यूंकि उसमें से एक ऐसा होगा, जो खतम हो जाएगा, और product उसके according मरता है, हम product इसे पढ़ी बनेगा, अपने according नहीं कर सकते, we have to identify कौन limiting reagent है उसके according program को बनाना पड़ता है यह क्राइटेरिया है limiting agent का, अगर question stoic, normal question stoic metric है तो according to यह 1 में 2 है, तो 2 में 4 करते जाए, कोई issue नहीं है लेकिन question limiting का है, मतलब अगर 2 reactant का amount दिया है तो पता करना पड़ेगा कि कौन उसमें से limiting है तो question कैसे है, यह question है, एक जो question NCRT में भी था इसे जान लीजे, बहुत अच्छा question, एक दम doubt clear कर जाता है limiting agent के यह बोलता है, A combine कर रहा है B2 से और बना रहा है AB2 A, एक atom कर रहा है B2 molecule से और बना रहा है AB2 molecule बेटा, ratio कितने का, 1 is to 1 और 1, A combine कर रहा है, एक mole of B2 से और एक mole of AB2 बना रहा है अब हुआ क्या, अगर किसी ने 300 A ले लिया, देखो 1 is to 1 का ratio नहीं हाँ पर किसी समझदार बच्चे ने 300 A ले लिया और 200 ही B लिये 200 molecule ही B2 के लिए, तो क्या होगा, कुछ बचेगा, नहीं बचेगा तो यहाँ साफ दिखाई दे रहा है, A जो है बेटा, यहाँ पर A हमारा access में है और B जो है, वो क्या है, limiting region है, तो identify the bleeding region, B is the limiting region है दिखी रहा है, वो B कम है, यहाँ पर A के 2 है, और B के 3 है, तो बराबर होना चाहिए दो बचेगा है, तो यहाँ पर A जो है, वो limiting region होगा, B जो है, वो access में होगा, B2 जो था, इस वाले question है, अगला question है, उसमें क्या है आपका, 100 atom A के और 100 molecule B के तो बचेगा है, तो बचेगा अगले मताइग धा, किया होगा, विल्कुल साही, अगले में B होगा, नेक्स में कोण लिमिटेग होगा, बिल्कुल साही, नेक्स में A होगा, तो यही तो है, और कितना बनेगा A B2, मैं बहु niedagi, बताओ, विटेगा कितना बनेगा A B2, जो theo Sao, 500 sł तो बोला है पांच मोल हाइड्रोजन है दो मोल ऑक्सिजन है बताइए कि कौन लिमिटिंग है और कितना बनेगा प्रोड़क्ट तो पहले लिमिटिंग बताएंगे तो बताएंगे तो तरीका देख लीजे बताएंगे स्टोइकोअ में ऊंपने दीजेग्ट को अभ्यात कितने स्टैच वेडिंगेंडिया निकालने के लिए तो एक स्टोइकिमेटरी के खिए थी तो यह थी है है घ्रोजीन की हालत ऑक्सिजन का किया अदिशन के मोल्स तू और क्या एक स्टेच के के विए विए आफ आफ मतलब 2 पर जाएगा बच्चों तो यह हो जाएगा 5 इसका तो 5 ही रहेगा और इसका हो जाएगा 4 कौन जाता लग रहा है H2 जादा है ना O2 का मैं तो बेटा O2 लिमिटिंग है देखो मैंने बिना जादा हाथ पर चला है क्या करने हैं आपको मोल्स बाइस्टोकिमेटरी करने हैं जिसकी वैल्यू जादा वो एक्सस होता इसकी वैल्यू का मोल लिमिटिंग होता है तो O2 लिमिटिंग है तो बनेगा प्रवेट O2 के गॉर्डिंग तो रेक्शन क्या बोलती है है ह two plus half O2 giving water तो इसका मतलब क्या होगा ओटू के मां ओटू का कितना है तो यह बोलता है कि हाद मोल ऑफ ओटू बनाता है यह तो कह रहा है दो मोल लिए होटू के यह कि लिमिटिंग ओटू तो देखे करेंगे अगर दो मोल लिए है तो कितना बनाएगा तो आधह एक बना रहा है, दो कितना बनाएगा, solve करिए मेरे साथ, आधा एक बना रहा है, तो 1 mol बनाएगा, इसमें 2 mol, उस तरफ जाएगा यह, उपर चला जाएगा 2, और अगर हमारे पास कितने हैं, 2 mol o 2 है, कितना बनाएगा, यह बनाएगा 4, आप नॉर्मली कर सकते हैं, कोई बड़ी ask, अगले question है, move करते हैं, अगला question है हमारा, 9 mol A का है, और 10 mol B का है, पहले तो आप सब लिमिटिंग बता करिए, कौन सा लिमिटे होगा, चलिए, लिक उसमें आंसर भी आपको दे रखे, देखे, पता करिए, कि आपका लिमिटिंग इसमें B ही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो पहले निकालते हैं, A का क्या होगा, moles by stoichiometry, B बताईए, moles by stoichiometry, ये कितना आएगा, 9 by 3, 3 ये आएगा, चिक है, और 10 by 4 जो है, ये 2 point something कुछ आएगा, तो definitely यहाँ पर जो है, ये value बड़ी है, मतलब B जो है, आपका लिमिटिंग इसमें मालूम कर लिया, अब B लिमिटिं 4B बनाता है, 5C, तो 1B कितना बनाएगा, 5 by 4C, और कितना भी है हमारे पास, हमारे पास जो B है, वो 10 mol है, तो 10 mol of B, कितना बनाएगा भाई, 5 by 4 into 10, मतलब 50 by 4, ऐसी आप लोग moles of D, excess region कौन सा है, excess region तो पता है, आपका A है, कितना ये बचेगा, वो भी निकाल लिए, ठीक है, चलिए इसको solve करिए, तो बेटा इसी के साथ ये खतम होता है, mole concept, हमने पूरा basic concept of chemistry पढ़ लिया है, जितना जितना आता है, सब सीख लिया है, अब आपको करना क्या है, आपको जाना है, और जितने हो सके उतने question लगाने है, कुछ question percentage purity के भी होंगे, उसको भी जरूर देख करना बहुत जरूरी है, ठीक है, तो ये question जोते हमने सारे discuss कर लिए, अब mole concept में बस आपको question लगाने है, और आपका mole concept perfect हो जाएगा, बस देखते ही आँ से बता दोगे आप लोग, ठीक है, तो चलिए वेटा, all the best, ओके बाई बाई बाई